गत चार वर्षों
चार वर्षों में हमारी सरकार ने अप्रत्याशित
चुनौतियों के बावजूद जन आकांक्षाओं को पूर्ण करते हुए प्रगति की अभूतपूर्व गाथा लिखी है।
जन प्रगति की
आज हमारा
आज हमारा प्रदेश विकास के मार्ग पर आत्मविश्वास के साथ बढ़ रहा है।
आत्मविश्वास गत चार वर्षों में हमारी सरकार ने विकास प्रक्रिया का लाभ प्रत्येक प्रदेशवासी तक पहुँचाया हमारी सरकार ने
वर्षों में प्रक्रिया का पहुँचाया है। सरकार ने
उज्ज्वला उज्ज्वला मुख्यमंत्री गृहिणी सुविधा योजना प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना आयुष्मान भारत हिम केयर सहारा जनमंच तथा आर्थिक एवं सामाजिक उत्थान के उद्देश्य से चलाई जा रही अनेक योजनाओं के माध्यम से समाज के प्रत्येक वर्ग की सेवा का प्रयास किया प्रयास किया।
योजना योजना भारत हिम केयर सहारा जनमंच सामाजिक से
हम माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के सूत्र सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रयास से ऊर्जा प्राप्त करते हैं।
सूत्र
हमारा उद्देश्य पूरे प्रदेश का एक समान विकास करना और हिमाचल वासियों को उनकी आशाओं और अपेक्षाओं को पूर्ण करने का समुचित अवसर प्रदान करना है।
उद्देश्य
हमारी सरकार के इन प्रयासों में केंद्र सरकार का भरपूर सहयोग रहा है। मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के हिमाचल प्रदेश के प्रति विशेष स्नेह के लिए दिल की गहराइयों से आभार व्यक्त करता हूँ। सेवा और सिद्धि के सिद्धि के चार साल चार साल समृद्धि के समृद्धि के। अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय हम जनता के सेवक हैं और जन सेवा के मार्ग पर चल रहे हमारे सभी संकल्प प्रदेश हित से प्रेरित हमारे इरादे बड़े और हमारी सारी शक्ति इन पावन संकल्पों को सिद्ध करने में लगी हमें विश्वास है कि दिसंबर 2017 की तरह प्रदेश की जनता का भरपूर आशीर्वाद हमें फिर से मिलेगा और प्रदेश के विकास का क्रम इसी प्रकार से जारी
सेवक हैं पर चल रहे हैं। से प्रेरित हैं। इरादे बड़े हैं और हमारी करने में लगी है। विश्वास है की तरह से मिलेगा के विकास का क्रम से जारी रहेगा।
मिट्टी से
मिट्टी से अध्यक्ष महोदय कहना चाहूँगा
अध्यक्ष महोदय मैं कहना चाहूँगा मिट्टी से कुछ ख्वाब उगाने आया हूँ मिट्टी से ख्वाब उगाने आया हूँ मैं धरती का गीत सुनाने आया हूँ चार दिए तेरी दहली दहलीज पे रोशन चार दिए तेरी दहलीज पर हैं रोशन एक दिया मैं और जलाने
आया हूँ मिट्टी से कुछ ख्वाब आया हूँ आया हूँ। चार दिए दहलीज पे हैं रोशन। हैं रोशन। एक दिया और जलाने आया।
अध्यक्ष महोदय, हमने चार बजट प्रस्तुत बजट प्रस्तुत चार वर्ष का कार्यकाल पूरा किया ये हमारा पांचवा बजट है बजट है तो इसका अभिप्राय जो है वो इससे इससे जुड़ करके है जुड़ करके है।
अध्यक्ष महोदय, हमने चार चार वर्ष का कार्यकाल पूरा किया। ये हमारा पांचवा तो इसका अभिप्राय जो है वो
अध्यक्ष महोदय, कोरोना के प्रथम लहर के समय के समय प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव देखा गया देखा गया परंतु हमने तमाम कठिनाइयों और बाधाओं को पार करते हुए इस समस्या का सामना का सामना किया।
अध्यक्ष महोदय, कोरोना के प्रथम लहर प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव, परंतु हमने तमाम कठिनाइयों और बाधाओं को पार करते हुए इस समस्या का
इसी कारण इसी कारण यही कारण है कि कारण है कि कोरोना की दूसरी और तीसरी लहर के लहर के आने तक आने तक हमने स्वास्थ्य ढांचे को सुदृढ़ किया और हम इस महामारी से निपटने में सफल हो पाए सफल हो पाए।
यही कारण कोरोना की दूसरी और तीसरी हमने स्वास्थ्य ढांचे को सुदृढ़ किया और हम इस महामारी से निपटने में सफल
महामारी से पूर्व जहां प्रदेश में केवल दो ऑक्सीजन संयंत्र थे, उनकी संख्या बढ़कर आज 48 हो गई है।
महामारी से पूर्व जहां प्रदेश में केवल दो ऑक्सीजन संयंत्र थे, बढ़कर आज 48 हो गई।
इसी प्रकार आज प्रदेश में उप स्वास्थ्य केंद्र स्तर
इसी प्रकार आज प्रदेश में स्वास्थ्य केंद्र स्तर
पांच पांच हजार से अधिक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्ध हैं।
पांच हजार से अधिक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्ध है।
इस महामारी ने व्यक्तिगत स्तर से
इस महामारी ने व्यक्तिगत स्तर से
अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक सोच, समझ,
अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक सोच, समझ,
कार्यशैली में दीर्घकालिक परिवर्तन किए हैं जो अभी भी जारी हैं।
कार्यशैली में दीर्घकालिक परिवर्तन किए जो अभी भी जारी है।
प्रदेशवासियों ने इस परीक्षा के समय धैर्य और साहस का परिचय दिया है।
देशवासियों ने धैर्य और साहस का परिचय दिया है।
इस महामारी में हजारों परिवारों ने अपने प्रियजनों को खोया है।
परिवारों ने अपने प्रियजनों को खोया है।
मैं उन सभी के प्रति संवेदना प्रकट करता हूं।
मैं उन करता हूँ।
इस विकट काल में हमारी सरकार प्रदेशवासियों के साथ खड़ी है।
काल में साथ खड़ी है।
हमने इस महामारी के समय जीवन को बचाने के प्रयास तो किए ही, साथ ही आजीविका को भी बनाए रखा।
हमने महामारी के बचाने के प्रयास तो किए ही, साथ ही आजीविका को भी बनाए रखा।
हमारी सरकार का जनता के प्रति समर्पण और घोषित लक्ष्यों को पूर्ण करने की प्रतिबद्धता इस बात से प्रकट होती है कि हिमाचल प्रदेश कोविड टीकाकरण में पहली और दूसरी डोज लगाने में देश में पहला राज्य बना।
हमारी सरकार जनता के प्रति समर्पण और पूर्ण करने की प्रतिबद्धता इस बात से प्रकट होती है। हिमाचल टीकाकरण में पहली और दूसरी डोज लगाने में देश में पहला राज्य बना।
हमने 15 से 18 वर्ष के बच्चों के टीकाकरण को भी उत्कृष्टता उत्कृष्टता से प्रारंभ किया है और वरिष्ठ नागरिकों को बूस्टर डोज भी पूरी सफलता के साथ लगाई जा रही है।
से अठारह वर्ष के बच्चों के टीकाकरण को उत्कृष्टता किया है। नागरिकों भी पूरी सफलता लगाई जा रही है।
सितंबर 2021 में अपने वर्चुअल संबोधन में
2021 में संबोधन में माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा टीकाकरण अभियान में हिमाचल प्रदेश को चैंपियन राज्य की उपमा देना पूरे प्रदेश के लिए गर्व की बात है। केंद्र सरकार द्वारा समय पर पर्याप्त मात्रा में वैक्सीन उपलब्ध करवाने के लिए मैं माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का हार्दिक हार्दिक धन्यवाद करता हूं। हमारी सरकार की नीतियों से प्रेरित
होकर उद्यमियों ने अतिरिक्त निवेश किया और आज हिमाचल प्रदेश में निर्मित मास्क, पीपी किट और अन्य सामग्री दूसरे राज्यों को भेजी जा रही है।
हमारे लिए यह गर्व की बात है कि रूस में निर्मित स्पुतनिक कोविड वैक्सीन का व्यावसायिक उत्पादन हिमाचल प्रदेश में किया जा रहा है। यह सफलता हमारी सरकार की निवेशक हितैषी तथा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देने वाली नीतियों का परिणाम है। हमारा काम करने का तरीका यह है, मेहनत इतनी खामोशी से करो, मेहनत इतनी खामोशी से करो कि तुम्हारी कामयाबी शोर मचा दे। अध्यक्ष महोदय, कठिन वित्तीय स्थिति के बावजूद केंद्र सरकार ने राज्य सरकार का हाथ पकड़ा एवं हमें भरपूर सहयोग दिया। 2021-22 में भारत सरकार ने 600 करोड़ रुपए की अतिरिक्त केंद्रीय सहायता पूंजीगत निवेश के लिए दी। इस सहायता का उपयोग महत्वपूर्ण निर्माणाधीन कार्यों को पूरा करने के लिए किया जा रहा है। चिन्हित कार्यों को अगले छह माह में पूर्ण पूर्ण कर लिया जाएगा। 2022-23 के केंद्रीय बजट में इस आवंटन में अभूतपूर्व वृद्धि की गई है। पूंजीगत कार्य में अतिरिक्त निवेश के कारण प्रदेश की अर्थव्यवस्था को गति तो मिली ही है, साथ ही रोजगार के नए अवसर सृजित हुए हैं। राज्य सरकार से राज्य सरकार श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति इस सहायता के लिए अपना आभार व्यक्त करती है। अध्यक्ष महोदय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनिश्चितता के चलते आपूर्ति श्रृंखला में व्यवधान रहे हैं तथा मुद्रास्फीति में बढ़ोतरी हुई है। इन सब चुनौतियों के बावजूद भारत सरकार एवं प्रदेश सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, आत्मनिर्भर भारत, मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना के अंतर्गत तथा building and construction workers welfare board के माध्यम से कमजोर वर्गों एवं व्यवसायों के लिए खुले दिल से सहायता प्रदान की, जिसके कारण महामारी के दुष्परिणाम, दुष्प्रभावों को बहुत हद तक कम किया जा सका। भारत सरकार के प्रयत्नों के चलते 2021-22 के दौरान सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी 9.2 प्रतिशत रहने रहने का अनुमान है, जबकि 2020-21 के दौरान 7.3 प्रतिशत गिरावट नेगेटिव ग्रोथ दर्ज की गई थी। 2021-22 में कृषि और संबद्ध क्षेत्र 3.9 प्रतिशत, उद्योग क्षेत्र में 11.8 प्रतिशत तथा सेवा क्षेत्र में सकल मूल्य वर्धन में 8.2 प्रतिशत की वृद्धि होने का अनुमान है। देश की अर्थव्यवस्था की यह त्वरित एवं प्रभावी वी शेप रिकवरी का श्रेय हमारे ऊर्जावान प्रधानमंत्री परम श्रद्धेय श्री नरेंद्र मोदी जी के अभिनव और ऐतिहासिक नेतृत्व को जाता है।
अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में अर्थव्यवस्था में 2021-22 के दौरान 8.3 प्रतिशत की वृद्धि होने का अनुमान है। प्रतिकूल परिस्थितियों में पिछले वर्ष आई गिरावट के बावजूद इतनी वृद्धि हमारे हमारी सरकार की एक बड़ी उपलब्धि है। 2021-22 के अग्रिम अनुमानों के अनुसार राज्य सकल घरेलू उत्पाद जीएसडीपी एक लाख पचहत्तर हजार एक सौ तिहत्तर रुपये रहेगा। अग्र, अग, अग्रिम अनुमानों के अनुसार ही 2021-22 में प्रति व्यक्ति आय दो लाख एक हजार आठ सौ चौवन रुपये आंकी गई है, जो कि राष्ट्रीय स्तर पर अनुमानित प्रति व्यक्ति आय से इक्यावन हजार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये अधिक है। अध्यक्ष महोदय, 2021-22 से बजट के बदलते स्वरूप के निरंतरीकरण में भारत सरकार द्वारा सभी केंद्रीय प्रायोजित परियोजनाओं के अंतर्गत एक सिंगल नोडल एजेंसी अकाउंट।
खोलने का प्रावधान किया गया है। इस व्यवस्था के माध्यम से केंद्रीय प्रायोजित परियोजनाओं के अंतर्गत प्राप्त होने वाली केंद्रीय सहायता राशि राज्य अंशदान सहित अब बहुत ही कम समय में कार्य कार्यकारी विभागों के बैंक खातों में जारी कर दी जाएगी। प्रदेश में केंद्र सरकार की समस्त इक्यानवे योजनाओं को इस व्यवस्था के अधीन लाया गया है। तीस राज्य एवं डीबीटी योजनाओं को भी इस व्यवस्था के अंतर्गत 2022-23 में लाया, लाया जाएगा। 2022-23 के लिए 12,921 करोड़ रुपए के विकासात्मक परिव्यय प्रस्तावित हैं। इसमें से राज्य विकासात्मक बजट परिव्यय 9,534 करोड़ रुपए के प्रस्तावित हैं। अनुसूचित जाति विकास कार्यक्रम के लिए 2,400 करोड़ रुपए तथा जनजाति विकास कार्यक्रम के लिए आठ सौ पैंसठ करोड़ रुपए के परिव्यय प्रस्तावित प्रस्तावित हैं। पिछला पिछड़ा क्षेत्र विकास कार्यक्रम के लिए एक सौ बावन एक सौ करोड़ एक सौ करोड़ बावन लाख रुपए परिव्यय प्रस्तावित हैं। वर्तमान सरकार के चार वर्ष के कार्यकाल के दौरान विधायक प्राथमिकता योजना योजनाओं की डीपीआर बनाने तथा उनको नाबार्ड के rural infrastructure development fund RIDF के अंतर्गत स्वीकृतियों में तेजी लाने के लिए विशेष प्रयास किए गए हैं। अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से इस सदन को सूचित करना चाहूंगा कि कांग्रेस की पिछली सरकार के पांच वर्ष के कार्यकाल में 3,200 करोड़ रुपए की लागत से सात सौ उनासी योजनाएं नाबार्ड से स्वीकृत करवाई गई थी, जबकि हमारी वर्तमान सरकार द्वारा प्रथम चार वर्ष के कार्यकाल में ही तीन हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए की लागत से 826 योजनाएं नाबार्ड के से स्वीकृत करवा ली गई।
हाल ही में माननीय विधायकों के साथ दो दिवसीय बैठकों का आयोजन किया गया है। इन बैठकों में माननीय विधायकों से प्राप्त सुझावों के आधार पर मैं निम्नलिखित घोषणा करता हूँ। नाबार्ड से पोषित की जाने वाली विधायक प्राथमिकता योजनाओं के लिए प्रति विधानसभा चुनाव क्षेत्र की वर्तमान सीमा को बढ़ाकर 150 करोड़ रुपए कर दिया जाएगा, जो कि।
जो कि 2017-18 की सीमा से और ये मैं कहना चाहता हूँ अध्यक्ष महोदय, क्योंकि सभी माननीय विधायकों की ओर से इस बात के लिए बार बार आग्रह आ रहा था कि हमारी लिमिट एग्जॉस्ट हो गई कुछ क्षेत्रों में और ऐसे में इस लिमिट को बढ़ाना चाहिए और हमने इसको बढ़ा करके 150 करोड़ रुपए किया है और जो कि 2017-18 की सीमा से लगभग दुगनी है। अध्यक्ष महोदय, नाबार्ड से पोषित की जाने वाली विधायक प्राथमिकता योजनाओं में 2022-23 से माननीय विधायक रोपवे परियोजना सम्मिलित कर सकेंगे। विधायक क्षेत्र विकास निधि से माननीय विधायक शहीदों के सम्मान में द्वार इत्यादि बनाने की अनुशंसा कर सकेंगे। विधायक क्षेत्र विकास निधि के अंतर्गत प्रति विधानसभा क्षेत्र राशि को एक करोड़ अस्सी लाख रुपए से बढ़ाकर दो करोड़ रुपए कर दिया जाएगा। और इस वृद्धि के साथ ही वर्तमान सरकार के कार्यकाल में, इस वृद्धि के साथ ही वर्तमान सरकार के कार्यकाल में इस निधि में कुल 90 लाख रुपए प्रति विधानसभा चुनाव क्षेत्र की वृद्धि हो जाएगी, जो कि लगभग दुगनी है। विधायक ऐच्छिक निधि को बढ़ाकर 10 लाख से 12 लाख रुपए प्रति विधानसभा क्षेत्र कर दिया जाएगा। मैं माननीय मैं माननीय सदस्यों को यह स्मरण करवाना चाहूँगा कि जब मेरी सरकार आई थी तो यह राशि पाँच लाख रुपए थी और ये हमने दुगने से भी ज्यादा इसको बढ़ा करके जो है वो सभी माननीय विधायकों की जो अनुशंसा थी, जो मांग थी, उसको पूरा करने की कोशिश की है। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, लहरों की खामोशी को, लहरों की खामोशी को, आशा जी जरा सुनिए, हम शेर पढ़ रहे हैं इसलिए हम कह रहे हैं कि सुनिए।
लहरों की खामोशी को, लहरों की खामोशी को समुद्र की बेबसी बेबसी न समझ। लहरों की खामोशी को समुंदर की बेबसी न समझ। जितनी गहराई अंदर है, बाहर उतना ही तूफ़ान बाकी है। अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय, हमने उज्जवल योजना का विस्तार करते हुए गृहिणी सुविधा योजना शुरू की, जिसके तहत जिसके तहत हमने हिमाचल को धुआँ रहित प्रदेश घोषित कर दिया है। अध्यक्ष महोदय, मैं घोषणा करता हूँ कि इन दोनों योजनाओं को 2022-23 में भी जारी रखा जाएगा तथा इनका विस्तार किया जाएगा। मैं यह भी सहर्ष घोषणा करता हूँ कि दोनों योजनाओं के लाभार्थियों को कनेक्शन के समय उपलब्ध करवाए गए मुफ़्त सिलेंडर सहित तीन निःशुल्क सिलेंडर उपलब्ध करवाए जाएँगे। और उपभोक्ताओं को इनसे निम्न लाभ प्राप्त होंगे। नए कनेक्शन पर एक एक वर्ष में तीन निःशुल्क सिलेंडर मिलेंगे। जिन्होंने पुराने कनेक्शन के साथ एक सिलेंडर लिया हो, उन्हें दो अतिरिक्त मिलेंगे। और जिन्होंने पुराने कनेक्शन के साथ दो सिलेंडर लिए हों, उन्हें एक अतिरिक्त निःशुल्क सिलेंडर मिलेगा। अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय, मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि इस संदर्भ में काफी जगह से जो आग्रह आए हैं, सुझाव आए हैं, कुछ का कहना है कि हमको डीबीटी करनी चाहिए, कुछ कुछ का कहना है सिलेंडर, लेकिन हमारा जितना एक जो बजट में हमने जो प्रावधान किया है, उस प्रावधान को ध्यान में रखते हुए अभी हमने सिलेंडर का जिक्र किया है। अगर इसमें सुझाव की दृष्टि से अगर बात आगे बढ़ेगी इस दिशा में कि भाई डीबीटी करना चाहिए, क्योंकि काफी लोग इस तरह से भी चाहते हैं, तो उस पर विचार करेंगे। अध्यक्ष महोदय, मैं सहर्ष घोषणा करता हूँ कि कि 2022-23 में इसके लिए 70 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में 50 करोड़ रुपए अधिक हैं। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, माताओं बहनों के चेहरों पर है मुस्कुराहट, गृहिणी सुविधा योजना खुशी लेकर आई है। हिमाचल बना देश का पहला धुआँ मुक्त प्रदेश, जन सहयोग से हमने यह मंजिल पाई है।
अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय, मैं वर्तमान में अनाज की बिक्री के लिए कोई भी विशिष्ट मंडी उपलब्ध नहीं है। प्रदेश में पैदा होने वाले अनाज को पड़ोसी राज्यों में बिक्री के लिए भेजने में मुश्किलें आई। प्रदेश में आगामी रबी सीजन में 11 स्थानों पर अनाज की खरीद शुरू कर दी जाएगी, जिसमें खरीद संबंधी सभी सुविधाएँ जैसे ग्रेडिंग व सफाई के लिए मशीनरी, इलेक्ट्रॉनिक तोल मशीन, कबर्ड तथा खुला नीलामी मंच, क्रेट्स, टेंट, पार्किंग, किसानों को बैठने के लिए उचित स्थान आदि उपलब्ध करवाए जाएँगे। पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से चार नई अनाज मंडियाँ रामपुर, ऊना, मजारी, बिलासपुर, रियाली एवं मिलवा कांगड़ा में स्थापित की जाएँगी। अध्यक्ष महोदय, कोरोना संक्रमित अर्थव्यवस्था को कृषि क्षेत्र ने बहुत संबल प्रदान किया है। वर्तमान वर्ष में कृषि क्षेत्र में वृद्धि आठ दशमलव सात प्रतिशत होने का अनुमान है, जो कि बहुत उत्साहवर्धक है। पिछले बजट में, पिछले बजट को प्रस्तुत करते समय मैंने कृषि एवं सहयोगी क्षेत्रों के लिए एक्सपर्ट ग्रुप के गठन की घोषणा की थी। प्रदेश सरकार ने प्रोफेसर रमेश चंद, जो कि नीति आयोग के सदस्य हैं, की अध्यक्षता में इस एक्सपर्ट ग्रुप का गठन किया। एक्सपर्ट ग्रुप द्वारा अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी गई है। इसके अध्ययन में बाद इसके अध्ययन के बाद संबंधित विभाग रिपोर्ट में दिए गए सुझावों पर शीघ्र विस्तृत कार्य योजना तैयार करेंगे। अध्यक्ष महोदय, 2018-19 का बजट अनुमान प्रस्तुत करते समय मैंने प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना प्रारंभ करने की घोषणा की थी। इस योजना के परिणाम बहुत उत्साहवर्धक हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी ने 16 दिसंबर 2022 को गुजरात में प्राकृतिक कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए हिमाचल का उदाहरण देते हुए प्राकृतिक कृषि अपनाने का आह्वान किया है। 2022-23 के केंद्रीय बजट में प्राकृतिक कृषि को बढ़ावा देने के लिए लगभग 1500 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। हिमाचल प्रदेश पहला ऐसा राज्य है जिसमें सरकारी क्षेत्र के माध्यम से प्राकृतिक खेती को प्रोत्साहित किया जा रहा है। हिमाचल प्रदेश केमिकल मुक्त प्रदेश बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है और अगले वर्ष के लिए निम्नलिखित लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। 2022-23 के अंत तक कुल पचास हजार एकड़ भूमि को प्राकृतिक कृषि के अधीन लाया जाएगा। प्रदेश की सभी 3615 पंचायतों में प्राकृतिक कृषि का एक एक मॉडल विकसित किया जाएगा, जिससे आसपास के किसानों को प्रशिक्षित करने व प्रोत्साहित करने में सहायता मिलेगी। प्रदेश में कम से कम 100 गाँव को राष्ट्रीय मानकों के अनुसार प्राकृतिक खेत, प्राकृतिक कृषि गाँव के रूप में परिवर्तित किया जाएगा। प्राकृतिक कृषि को, प्राकृतिक कृषि कर रहे सभी किसानों को पूंजी पंजीकृत किया जाएगा तथा उनमें से श्रेष्ठ पचास हजार किसानों को प्राकृतिक कृषक के रूप में प्रमाणित किया जाएगा। प्राकृतिक कृषि की पूर्ण सूचना एवं आंकड़ों के साथ एक डायनेमिक ऑनलाइन वेब पोर्टल विकसित किया जाएगा। प्रदेश की दस मंडियों में प्राकृतिक कृषि उत्पादों की बिक्री के लिए विशेष स्थान उपलब्ध करवाए जाएँगे तथा दो स्थान पर प्राकृतिक कृषि के उत्पादों की बिक्री के लिए विशेष मंडी स्थापित की जाएगी। प्राकृतिक कृषि के उत्पादों की बिक्री के लिए देश की राजधानी दिल्ली और प्रदेश में चुने गए स्थानों पर बिक्री केंद्र स्थापित किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, मैं किसान भाइयों का आह्वान करते हुए कहना चाहूँगा, आओ मिलकर मुट्ठी बांधें, आओ मिलकर मुट्ठी बांधें, धरती का श्रृंगार करें, खेतों में हरियाली रोपें, समृद्धि का संचार करें। अध्यक्ष महोदय, गत वर्ष हमारी सरकार ने पहली बार कृषि और बागवानी विश्वविद्यालयों को एक निश्चित शोध ग्रांट करने की घोषणा की थी। माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देशानुसार प्रदेश के कृषि एवं बागवानी विश्वविद्यालय में प्राकृतिक कृषि पर स्नातक एवं स्नातकोत्तर स्तर पर पाठ्यक्रम में संशोधन किया जाएगा तथा शोध को प्रोत्साहित किया जाएगा। पराला मंडी को आदर्श मंडी के रूप में विकसित किया जा रहा है। फलों और सब्जियों के भंडारण की सुविधाओं में और अधिक बेहतरी के बेहतरी के लिए इस मंडी में 60 करोड़ तिरानवे लाख रुपए की लागत से 5000 मीट्रिक टन क्षमता का एक नया कोल्ड स्टोर स्थापित किया जाएगा। इसके साथ ही इसके साथ ही एक हजार पाँच सौ मीट्रिक टन क्षमता का फ्रीजिंग चैम्बर, 10 मीट्रिक टन घंटा क्षमता की ग्रेडिंग पैकिंग लाइन और एक मीट्रिक टन प्रति घंटा क्षमता की इंडिविजुअली क्विक फ्रीजिंग लाइन स्थापित की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, किसानों को अपने उत्पाद बेचने के लिए बेहतर सुविधाएँ मिल, मिले, इसके लिए अगले वित्तीय वर्ष में जायका चरण दो परियोजना के तहत प्रदेश में तेरह मार्केट यार्डों का यार्डों को और सुदृढ़ किया जाएगा, जिस पर 31 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। पिछले वर्ष बजट अनुमान प्रस्तुत करते हुए मैंने प्रदेश में एक फूल मंडी की स्थापना करने की घोषणा की थी, जिसे परवाणु में स्थापित कर दिया गया है। आगामी वित्तीय वर्ष में एक और फूल मंडी स्थापित करने की घोषणा करता हूँ, जिस पर तीन करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार ने हींग और केसर की खेती प्रायोगिक तौर पर शुरू की है, जिसके प्रारंभिक परिणाम परिणाम उत्साहवर्धक है। अब प्रदेश में दालचीनी एवं मॉन्क फ्रूट की खेती को इंस्टीट्यूट ऑफ हिमालयन बायो रिसोर्स टेक्नोलॉजी पालमपुर के सहयोग से पायलट आधार पर आरंभ किया जाएगा। इसके अतिरिक्त प्रदेश में ड्रैगन फ्रूट की खेती की संभावनाओं को भी तलाशा जाएगा। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में मक्की और गेहूँ की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए तथा प्रदेश की अपनी पहाड़ी किस्मों की संवर्धन के लिए मैं बीज उत्पादन के वर्तमान आवंटन को पाँच करोड़ रुपए से बढ़ाकर के दस करोड़ रुपए करने की घोषणा करता हूँ। इसके अतिरिक्त अन्य फसलों के उत्तम बीज उपलब्ध करवाने के लिए मैं तीन करोड़ रुपए के बजट के प्रावधान करने की भी घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, मैं प्रदेश में पहाड़ी मक्की की किस्मों को उपभोक्ताओं तक वैल्यू एडिशन एवं उचित ब्रांडिंग तथा ब्रांडिंग करके पहुँचाने की व्यवस्था करने के लिए दो करोड़ रुपए का प्रावधान करने की भी घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, कृषि क्षेत्र में किसानों को बाजार से सीधा जोड़ने के लिए किसान उत्पादक संगठनों एफपीओस का गठन किया जा रहा है। ये एफपीओस छोटे और सीमांत किसानों को अपनी उपज बेहतर दाम पर बेचने के लिए एक सशक्त माध्यम है। अगले वर्ष 20 और एफपीओ गठित किए जाएँगे, जिनमें से 10 एफपीओ केवल प्राकृतिक कृषि पर आधारित होंगे। इसके अतिरिक्त सहकारिता विभाग भी प्रत्येक विकास खंड में एक एफपीओ स्थापित करेगा। सहकारिता विभाग इन एफपीओ को वित्तीय तथा तकनीकी सहायता भी प्रदान करेगा। अध्यक्ष महोदय, कृषि के क्षेत्र, कृषि क्षेत्र के लिए 2022-23 में पाँच करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, हिमाचल प्रदेश देश भर में फ्रूट बॉल के रूप में जाना जाता है। हमारी सरकार बागवानी क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए सदैव प्रयत्नशील रही है। इस क्षेत्र में उत्पादन एवं उत्पादकता बढ़ाने के लिए एक बागवानी नीति तैयार की जाएगी एवं निम्न बिंदुओं पर पहल की जाएगी। फूलों की खेती का विस्तार करने के लिए आर्किड और सजावटी पौधों को प्रोत्साहन दिया जाएगा। पुष्प क्रांति योजना के अंतर्गत 11 करोड़ रुपए व्यय करने का प्रस्ताव किए जाने का प्रस्ताव प्रस्तावित है। बी फ्लोरा के लिए विशेष वृक्षारोपण अभियान अभियान चलाया जाएगा और भारतीय मधु, भारतीय मधुमक्खियों की किस्मों को प्रोत्साहन दिया जाएगा। इसके लिए चार करोड़ पचास लाख रुपए व्यय किए जाएँगे।
शिटाके और ढिंगरी आदि मशरूम की किस्मों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए तथा मशरूम प्रोसेसिंग एंड कैनिंग के लिए तीन करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। जामुन और मेवों की खेती के लिए क्लस्टर बनाए जाएँगे। हाई डेंसिटी किस्मों का पौधारोपण और इम्यूनिटी बूस्टर वाली फ़सलों की शुरुआत की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, हिमाचल प्रदेश की जनता स्वर्गीय श्री सत्यानंद स्टोक्स की ऋणी है, जिनके प्रयास एवं मार्गदर्शन से 1916 में प्रदेश में सेब का उत्पादन आरंभ हुआ तथा प्रदेश की बागवानी को एक नई दिशा एवं गति प्राप्त हुई। बागवानी क्षेत्र का प्रदेश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण स्थान है। श्री सत्यानंद स्टोक्स का देहावसान हुए पचहत्तर वर्ष हो गए हैं। उनके व्यक्तिगत, उनके व्यक्तित्व एवं योगदान के महत्व को ध्यान में रखते हुए मैं घोषणा करता हूँ कि उनकी कर्मभूमि शिमला जिला के कोटगढ़, थानाधार व आसपास के क्षेत्र को सत्यानंद स्टोक्स ट्रेल ट्रेल बनाया जाएगा और इसका बहुआयामी स्वरूप बागवानी, पर्यटन एवं भाषा एवं संस्कृति विभागों के समन्वय से विकसित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, विभिन्न स्थानों पर प्रोसेसिंग एंड कैनिंग यूनिट्स के अतिरिक्त सीए स्टोर स्थापित किए जा रहे हैं। अठावन करोड़ रुपए की लागत से चचोट, रिकांगपिओ, ग्याबोंग और चंबा में सीए स्टोर का निर्माण 2022-23 में आरंभ कर दिया जाएगा। इसके साथ ही रोहड़ू, गुम्मा, जड़ोल, टिक्कर, टुटूपानी तथा भुंतर में बन रहे सीए स्टोर तथा ग्रेडिंग एंड पैकेजिंग हाउसेज का इसी वर्ष लोकार्पण कर दिया जाएगा। इन परियोजनाओं को पूरा करने के लिए पचहत्तर करोड़ रुपए व्यय किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय 2022-23 के दौरान इक्यानवे करोड़ रुपए की लागत से पराला में बन रहे फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिट में उत्पादन आरंभ कर दिया जाएगा तथा परवाणु तथा जड़ोल में स्थित फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिट का सतारह करोड़ की लागत से उन्नयन किया जाएगा। इसके इसके साथ ही पांवटा साहिब, कांगनी तथा शाट में बन रहे मार्केटिंग यार्ड को सितंबर 2022 तक किसानों एवं बागवानों को समर्पित किया जाएगा। परवाणु में बन रहे मार्केटिंग यार्ड को भी मार्च 2023 से पहले पूरा कर लिया जाएगा। इन पर 35 करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, बागवानी क्षेत्र में चलाई जा रही विभिन्न लघु सिंचाई योजनाओं का निर्माण कार्य विभिन्न चरणों में है। 2022-23 में लगभग 9000 हेक्टेयर अतिरिक्त खेती युक्त भूमि में सिंचाई सुविधाएँ उपलब्ध करवा दी जाएँगी। इस पर एक सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। बागवानी विकास परियोजना के सकारात्मक परिणाम देखे जा रहे हैं। इस परियोजना के अंतर्गत शिलारू एवं पालमपुर में दो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किए जाएँगे, जिसके लिए 18 करोड़ रुपए के प्रावधान को मैं प्रस्तावित करता हूँ। बागवानी क्षेत्र के लिए 2022-23 में 540 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, हाँ जी, कम नहीं किया। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, कौन कहता है, कौन कहता है कामयाबी किस्मत ही तय करती है। कौन कहता है कामयाबी किस्मत ही तय करती है, इरादों में दम हो तो मंजिलें भी झुका करती हैं। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार के लिए गौवंश का संरक्षण आस्था का विषय है। आपके माध्यम से मैं सदन को, सदन का ध्यान वर्तमान सरकार के मंत्रिमंडल की पहली बैठक की ओर आकर्षित करना चाहूँगा, जिसमें हमने गौवंश सेवा का संकल्प लिया था। हमने न केवल विभागीय स्तर पर बड़ी गौ सेंचुरीज और गौशालाएँ, गौशालाओं की स्थापना की की है, अपितु निजी भागीदार, भागीदारी से भी उत्कृष्ट गौ सदनों को प्रोत्साहन दिया है। प्रदेश में बड़ी संख्या में बेसहारा गायें सड़कों पर दिखाई देती थी। हमारे प्रयासों के चलते गौशालाओं और गौ सेंचुरीज में गौवंश की संख्या 6000 से बढ़कर के बीस हजार हो गई है। हमें विश्वास है कि सरकार के प्रयासों तथा गैर सरकारी एवं समाजसेवी संस्थाओं के सहयोग से हम पूरे प्रदेश में बेसहारा गौवंश की सेवा सुनिश्चित करें, कर देंगे। मैं सभी समाज सेवियों का इस पुनीत कार्य में सहयोग के लिए आभार व्यक्त करता हूँ। मैं प्रदेशवासियों का भी आह्वान करता हूँ, से का भी आह्वान करता हूँ कि वे गौवंश के प्रति अपने कर्तव्य को निभाएँ। इस संदर्भ में यहाँ कहना चाहूँगा, सरकार वर्तमान कानूनों में कड़े प्रावधान करेगी ताकि आवश्यकता हुई तो नया कानून भी बनाया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, ये विशेष तौर से जो गाय गौवंश को सड़कों पर छोड़ देते हैं, जब वो दूध देना बंद करती हैं, तो ये अमानवीय कार्य है। अब इस वर्ष हमने सर्दी के मौसम में देखा कि बहुत सारी गाय ऐसी छोड़ दी गई थी जो पहाड़ों पर चले गई थी और बर्फ गिरने के पश्चात उनमें से बहुत सारी बड़ी संख्या में उनकी मृत्यु हुई है, दुखद मृत्यु हुई है, जिसको मैं कह सकता हूँ। तो इस दृष्टि से कानून को और सख्त करने की आवश्यकता है। मानवीय दृष्टिकोण आज की तारीख में इस, इस संदर्भ में मैं समझता हूँ कि बहुत आवश्यक है। तो इसलिए इसमें अगर कानून को और कड़ा करने की जरूरत पड़ेगी और ऐसे लोग जो गाय को छोड़ देते हैं अपना मकसद निकलने के बाद जब वो दूध देना बंद कर देती है, तो उनके खिलाफ कार्रवाई का, कार्रवाई का, कार्रवाई करने का जो है कानूनी कार्रवाई करने का प्रावधान मजबूत करने की जरूरत महसूस हो रही है। अध्यक्ष महोदय, मैं वर्ष 2022-23 में पाँच बड़ी गौ सेंचुरी एवं गौ सदन की स्थापना तथा हिमाचली पहाड़ी गाय के संरक्षण हेतु एक उत्कृष्ट एक उत्कृष्ट फार्म स्थापित करने की भी घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, मैं अपनी सरकार की प्रतिबद्धता दोहराते हुए निजी गौ सदनों में आश्रित गौवंश के लिए दिए दिए जाने वाले अनुदान को पाँच सौ रुपये प्रति गौवंश प्रति माह से बढ़ा करके सात सौ रुपये करने की सहर्ष घोषणा करता हूँ। मैं घोषणा करता हूँ कि इस व्यवस्था को अब गोपाल के नाम से जाना जाएगा। सरकारी क्षेत्र के गौ सदनों के अनुदान में आवश्यकता अनुसार समुचित वृद्धि की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, जब गाय नहीं होगी तो गोपाल कहाँ होंगे? जब गाय नहीं होगी तो गोपाल कहाँ होंगे? इस दुनिया में हम सब खुशहाल कहाँ होंगे? क्योंकि गाय के प्रति जो हमारा एक श्रद्धा का भाव जो है, जिसको हम मांग कहते हैं, वो भाव जो है वो आज की तारीख में कम हो रहा है। इस दृष्टि से ये बहुत आवश्यक है कि हम गौ की सेवा करें। अध्यक्ष महोदय 2022-23 में डेयरी डेयरी गतिविधियों के विस्तार के लिए दत्तनगर तथा चक्कर मंडी में प्रतिदिन पचास हजार लीटर क्षमता के दो मिल्क प्रोसेसिंग प्लांट शुरू किए गए, किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, विगत चार वर्षों में दुग्ध उत्पादन से जुड़े परिवारों के हितों की रक्षा के उद्देश्य से मैंने दूध खरीद मूल्य में सात रुपये प्रति लीटर बढ़ोतरी की है। 2022-23 के लिए भी मैं इसमें दो रुपये प्रति लीटर बढ़ाने की सहर्ष घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, पशुपालकों को बेहतर सुविधा प्रदान के, करने के उद्देश्य से पहली बार चौवालीस मोबाइल वेटनरी एम्बुलेंसेज चलाई जाएँगी, जिन पर सात करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। पशुपालकों को सहायता उपलब्ध करवाने के लिए कॉल सेंटर की भी स्थापना की जाएगी। पशुपालकों की आय बढ़ाने के लिए rural background backyard rural backyard sheep development scheme के अंतर्गत 2000 भेड़ इकाइयों इकाइयाँ स्थापित की जाएँगी, जिस पर 12 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय 10 करोड़ की लागत से राष्ट्रीय कृत्रिम गर्भाधान कार्यक्रम चरण तीन के अंतर्गत पाँच लाख गाय व भैंसों को निःशुल्क कृत्रिम गर्भाधान की सुविधा प्रदान की जाएगी। इसके अतिरिक्त सात करोड़ रुपए की लागत से सेक्स सॉर्टेड सीमेन पर आधारित कृत्रिम कृत्रिम गर्भाधान की व्यवस्था की जाएगी।
अध्यक्ष महोदय, मुख्यमंत्री आरोग्य पशुधन योजना के तहत कार्य कर रहे कई ग्राम panchayat veterinary assistant, veterinary pharmacist के पदों पर नियुक्ति के पात्र हो गए हैं। पात्र पशुपालन सहायकों को फार्मासिस्ट के पद पर नियुक्त किया जाएगा। इसके लिए आवश्यकता अनुसार स्कीम अथवा संबंधित नियमों में बदलाव किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, पशुपालन क्षेत्र के लिए 2022-23 में चार सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, मत्स्य पालन क्षेत्र की क्षमता एवं संभावना को देखते हुए 2022-23 में 120 नई ट्राउट इकाइयों का निर्माण किया जाएगा। इसके अतिरिक्त राज्य में बायो बायोफॉलिक मत्स्य पालन इकाई, ट्राउट हैचरी, मछली फ़ीड मछली फ़ीड मिल और बर्फ़ संयंत्रण स्थापित किए जाएँगे। इसके साथ ही निजी क्षेत्र में 20 हेक्टेयर में नए मत्स्य पालन तालाबों का निर्माण किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय 2022 के दौरान मछुआरों को आइस बॉक्स सहित 20 थ्री व्हीलर और 80 मोटरसाइकिल 200 नावें और और जाल अनुदान का पर अनुदान पर प्रदान किए जाएँगे। पुरुषों के लिए यह अनुदान राशि कुल लागत का 40 प्रतिशत तथा महिलाओं, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए 60 प्रतिशत होगी। मत्स्य पालन क्षेत्र में 2022-23 में ग्रामीण क्षेत्र के 500 युवाओं को रोज़गार के अवसर उपलब्ध करवाए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, सामाजिक सुरक्षा पेंशन आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग, कमज़ोर लोगों के जीवन यापन को सरल बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। हमारी सरकार के लिए यह सर्वोच्च प्राथमिकता है। यही कारण है कि हमारी प्रथम मंत्रिमंडल की बैठक में ऐतिहासिक निर्णय लिया गया, जिसमें बिना किसी आय सीमा के दी जाने वाली बुढ़ापा पेंशन की आयु सीमा को 80 वर्ष से घटाकर 70 वर्ष कर दिया गया था, जिसका सीधा लाभ तीन लाख से अधिक लोगों को मिल रहा है। पात्र व्यक्तियों को वर्तमान में एक हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह पेंशन प्रदान की जा रही है। उपरोक्त के अतिरिक्त गत चार वर्षों के दौरान हमने सामाजिक सुरक्षा पेंशन की दरों में चरणबद्ध तरीके से बढ़ोतरी करते हुए निम्नलिखित लाभ दिए हैं। विधवाओं, एकल नारी तथा सत्तर वर्ष से नीचे वृद्ध जनों को मिलने वाली सात सौ रुपये प्रति माह की पेंशन को बढ़ा करके एक हजार प्रति माह, सत्तर वर्ष से ऊपर वृद्ध जनों तथा सत्तर वर्ष सत्तर प्रतिशत अपंगता वाले दिव्यांग जनों को मिलने वाली पेंशन को एक हजार एक रुपये प्रति माह से बढ़ा करके एक हजार पांच सौ रुपये प्रति माह।
पैंसठ वर्ष से उनहत्तर वर्ष की आयु वाली महिलाओं को बिना आय सीमा के एक हज़ार रुपये प्रति माह, कुष्ठ रोगी एवं ट्रांसजेंडर को मिलने वाली सात सौ रुपये प्रति माह पेंशन को बढ़ा करके आठ सौ पचास रुपये प्रति माह। 2017 तक प्रदेश में सवा चार लाख व्यक्ति सामाजिक सुरक्षा पेंशन ले रहे थे, जिन पर लगभग 450 करोड़ रुपए की राशि खर्च की जा रही थी। हमने अपने सरकार के चार साल के कार्यकाल के अंदर ही दो लाख बीस हज़ार से अधिक नए पात्र लोगों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन की स्वीकृति दी। हमारी सरकार द्वारा वर्तमान में छह लाख पैंतीस हज़ार लोगों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन का लाभ प्रदान किया जा रहा है। हमारी सरकार ने निर्णय लिया है कि 2022-23 में सामाजिक सुरक्षा पेंशन के चालीस हज़ार अतिरिक्त आवेदनों को वर्तमान पात्रता शर्तों के आधार पर सामाजिक सुरक्षा पेंशन प्रदान की जाएगी। अभी हाल ही में हमने प्रदेश के पूर्ण राजत्व स्वर्ण जयंती के वर्ष वर्ष के पूर्ण होने के अवसर पर सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की योजनाओं में पात्रता हेतु वार, वार्षिक आय सीमा को 2014 में 35 वर्ष रुपए की निर्धारित की, जो जो 2014 में पैंतीस हज़ार रुपए निर्धारित की थी, को बढ़ा करके पचास हज़ार वार्षिक कर दिया है और इस निर्णय से साठ हज़ार से अधिक अतिरिक्त लाभार्थियों को बुढ़ापा, विधवा, एकल नारी और दिव्यांगजन दिव्यांगजन पेंशन का लाभ मिलेगा। मैं सहर्ष घोषणा करता हूँ, सामाजिक सुरक्षा के प्रति सरकार के दृढ़ संकल्प को दोहराते हुए मैं मेरी सरकार के दृष्टि पत्र में किए गए वादों को पूरा करते हुए सभी के लिए किसी आय सीमा के वृद्धावस्था के वृद्धावस्था पेंशन की पात्रता हेतु आयु सीमा घटा करके 60 वर्ष करने की घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय, ये हमारी सरकार की एक बहुत बड़ी एक कमिटमेंट है कि बुढ़ापा सबको आएगा और बुढ़ापा जब आता है तो साथ बहुत कम लोग होते हैं, तो सरकार उनके साथ साथी बनकर के, सहयोगी बनकर के उनका ख्याल रखने के लिए खड़ी हो। ये मुझे लगता है कि एक बहुत का पुण्य का कार्य है जिसको हमने अपने हाथों में लिया है, उस काम को पूरा करने के लिए एक बड़े संकल्प के रूप में हम आगे बढ़ते हुए 60 साल से ऊपर सभी को आय सीमा में छूट देते हुए पेंशन का प्रावधान करने की हम घोषणा करेंगे।
अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, जहाँ सजदा हो बुजुर्गों का, अध्यक्ष महोदय, जहाँ सजदा हो बुजुर्गों का, वहाँ की तहजीब अच्छी है, जहाँ लांघे ना कोई मर्यादा, वो दहलीज अच्छी है। अध्यक्ष महोदय, मैं 60 वर्ष से उनहत्तर वर्ष तक के सभी पात्र लोगों, कुष्ठ रोगियों एवं ट्रांसजेंडर को दी जा रही पेंशन आठ सौ पचास रुपये प्रति माह से बढ़ा करके एक हजार प्रति माह, विधवाओं और दिव्यांगजनों प्रत्यक्त महिलाओं प्रत्यक्त महिलाओं एवं एकल नारियों को दी जा रही पेंशन एक हजार रुपये प्रति माह से बढ़ा करके एक हजार एक सौ पचास रुपये प्रति माह तथा सत्तर वर्ष से अधिक आयु के वृद्ध जनों एवं सत्तर प्रतिशत से अधिक दिव्यांगता वाले दिव्यांगजनों को दी जा रही पेंशन एक हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह से बढ़ा करके एक हजार सात सौ रुपये करने की भी घोषणा करता हूँ। इसके साथ जो हमारे सत्तर साल के ऊपर में जो हमने घोषणा की है पहली कैबिनेट की बैठक में, जिनको अभी तक हम पंद्रह सौ रुपये पेंशन देते थे, उन सभी को अब सत्रह सौ रुपये वो पेंशन प्राप्त होगी। अध्यक्ष महोदय, सामाजिक सुरक्षा, हमने सामाजिक सुरक्षा पेंशन की वृद्धि को संख्या एवं परिव्यय दोनों में ही दोनों की ही दृष्टि से प्रभावी विस्तार किया है। परिणाम स्वरूप 2022-23 में सात लाख पचास हजार से अधिक व्यक्ति इस योजना से लाभ उठा पाएँगे एवं 2017-18 में इस पर होने वाला 450 करोड़ रुपए के व्यय की तुलना में 2022-23 में 1300 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। लगभग थ्री टाइम्स, लेकिन तीन गुना, लगभग तीन गुना जो है इसमें बढ़ोतरी हमारे कार्यकाल में इसमें हो रही है। अध्यक्ष महोदय, इस प्रकार हमारी सरकार ने अपने कार्यकाल में ही सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के परिव्ययों में तीन गुना वृद्धि की है। अध्यक्ष महोदय, सामाजिक सुरक्षा पेंशन के लिए इस बजट में घोषित लाभों का सार निम्न निम्न प्रकार से है। पेंशन में वृद्धि, ऐसे सभी वर्ग जो वर्तमान में आठ सौ पचास रुपए प्रति माह की पेंशन पा रहे हैं, अब एक हजार रुपए प्रति माह मिलेंगे।
ऐसे सभी वर्ग जो वर्तमान में एक हज़ार प्रति माह की पेंशन पा रहे हैं, को अब एक हज़ार एक सौ पचास रुपये प्रति माह मिलेंगे। ऐसे सभी वर्ग जो वर्तमान में एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह की पेंशन पा रहे हैं, को अब एक हज़ार सात सौ रुपये पेंशन प्रदान प्रति माह मिलेगी। अध्यक्ष महोदय, साठ से पैंसठ वर्ष की आयु की महिलाएँ बिना किसी आय सीमा के वृद्धावस्था पेंशन का लाभ पाने की पात्र होंगी। साठ से उनहत्तर वर्ष की आयु की पुरुष के पुरुष बिना आय सीमा के वृद्धावस्था पेंशन का लाभ लेने के पात्र होंगे। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, सबकी दुआओं सबकी दुआओं को दिल में उतारना है, सबकी दुआओं को दिल में उतारना है, हमको तो हर घर का चूल्हा संवारना है। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश एवं राष्ट्र के निर्माण में हमारी माताओं और बहनों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। हमारी सरकार महिला सशक्तिकरण एवं जेंडर इक्वालिटी के लिए तत्परता से प्रयास करने के लिए प्रतिबद्ध प्रतिबद्ध रही है। एक नई पहल करते हुए 2022-23 में एक अलग से जेंडर बजट स्टेटमेंट सदन के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। इस स्टेटमेंट में ऐसी योजनाओं का विस्तृत वर्णन किया जा, किया गया है जिस, जिनके अंतर्गत महिलाओं के लिए सहायता उपलब्ध है। इस स्टेटमेंट के माध्यम से महिला सशक्तिकरण के लिए के लिए कार्यान्वित की जा रही योजनाओं की समीक्षा तथा उनमें महिलाओं से संवाद के पश्चात आवश्यकता न आवश्यक परिवर्तन करने में सहायता मिलेगी। अध्यक्ष महोदय, मैंने पिछले बजट अनुमान प्रस्तुत करते समय सदन को यह सूचित किया था कि हमारी सरकार बच्चों में स्टंटिंग, वेस्टिंग, कुपोषण एवं अनीमिया को समाप्त करने के लिए कृत संकल्प है तथा हम नीति आयोग के साथ मिलकर इस गंभीर विषय पर एक स्टडी करवाएँगे, जिसके आधार पर एक एक्शन प्लान बनाया जाएगा। प्रदेश सरकार ने संबद्ध इस संबंध में प्रदेश सरकार ने इस संबंध में डॉक्टर वी के पॉल, जो नीति आयोग के सदस्य हैं, के साथ विस्तृत विचार विमर्श किया, वह एक्शन प्लान बना लिया है। बच्चों को कुपोषण से मुक्त करने के लिए एक नई मुख्यमंत्री बाल पोषण योजना प्रारंभ की जाएगी। यह योजना सात स्तंभों पर आधारित होगी। बच्चों के शारीरिक वृद्धि में दो मूल बीमारियाँ, डायरिया तथा निमोनिया का शीघ्र पता लगाना और इसका सही उपचार करना, कम वज़न वाले नवजात शिशु एवं कुपोषण से संभावित प्रभावित होने वाले बच्चों के स्वास्थ्य की गहन निगरानी व सतत समीक्षा, पूरक पोषाहार के लिए उपयुक्त प्रोटीन युक्त आहार, बच्चों, गर्भवती धात्री महिलाओं में अनीमिया के उपचार के लिए विशेष प्रयास, उच्च रक्त उच्च रक्तचाप और अनीमिया से पीड़ित गर्भवती व धात्री दूध पिलाने वाली माताएँ की समय रहते पहचान और उपचार, कुपोषित बच्चों का सही उपचार, आईईसी और मॉनिटरिंग पर विशेष बल। अध्यक्ष महोदय, यह योजना भारत सरकार और राज्य सरकार के परस्पर समन्वय तथा प्रदेश के महिला एवं बाल विकास विभाग, स्वास्थ्य विभाग और प्रारंभिक शिक्षा विभाग के तालमेल से चलाई जाएगी। यह अति आवश्यक है कि सभी विभागों के मध्य संपूर्ण समन्वय स्थापित हो और उनके और, और इनके कर्मियों के मध्य नियमित संवाद हो, जिसके आधार पर आवश्यक सूचकांक का चयन हो। इसके लिए सुदृढ़ इंटरफेस पोर्टेबिलिटी और डाटा इंटर इंटरपोर्टेबिलिटी सुनिश्चित की जाएगी तथा विस्तृत दिशा, दिशा निर्देशों सहित मॉनिटरिंग मैकेनिज्म दो माह में जारी कर दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मुख्यमंत्री बाल सुपोषण योजना के अंतर्गत मैं पैंसठ करोड़ रुपए का प्रावधान बजट में रख रहा हूँ। भारत सरकार से भी इसमें अतिरिक्त सहयोग प्राप्त होगा। अध्यक्ष महोदय, महिला एवं बाल विकास के लिए महत्व को, विकास के महत्व को स्वीकार करते हुए केंद्रीय बजट में महिलाओं और बच्चों को लाभ प्रदान करने के लिए सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण दो योजना को नया रूप दिया जाएगा, दिया गया है। मैं सदन को अवगत करवाना चाहूँगा कि हिमाचल प्रदेश में वर्तमान में 18,925 आंगनबाड़ी केंद्रों में से केवल 2,138 आंगनबाड़ी केंद्र विभागीय भवनों में चलाए जा रहे हैं। इस दिशा में पहल करते हुए मैं एक हजार नए आंगनबाड़ी भवनों के निर्माण की भी घोषणा करता हूँ। भवन निर्माण भारत सरकार, राज्य सरकार और मनरेगा के परस्पर समन्वय से किया जाएगा। वह इस इस पर लगभग सत्तर करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, वर्तमान में प्रदेश में चल रहे आंगनबाड़ी केंद्रों में से छह हजार सात सौ अठारह आंगनबाड़ी केंद्रों को मॉडल आंगनबाड़ी केंद्रों के रूप में स्थापित किया जा चुका है। इन मॉडल केंद्र इन मॉडल केंद्रों में slide, swing, blue model baby blue model baby table, कुर्सी इत्यादि सुविधाएँ प्रदान की गई हैं। मैं शेष बचे हुए 12,207 आंगनबाड़ी केंद्रों को भी चरणबद्ध तरीके से मॉडल आंगनबाड़ी केंद्र बनाने की घोषणा करता हूँ और इसके लिए बत्तीस करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, माताओं और बहनों के सम्मान में मैं इतना ही कहना चाहूँगा, नारी शक्ति है, सम्मान है, नारी गौरव है, अभिमान है, नारी ने ही यह रचा विधान है, नारी को शत शत प्रणाम है। अध्यक्ष महोदय, वर्तमान में विधवा पुनर्विवाह पुनर्विवाह योजना के अंतर्गत पुनर्विवाह पुनर्विवाह को प्रेरित करने के लिए पचास हजार रुपए की अनुदान राशि प्रति दंपति देने का प्रावधान है। मैं इस अनुदान राशि को बढ़ा करके पैंसठ हजार रुपए करने की सहर्ष घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्गों द्वारा प्रदेश के अनुसूचित जाति एवं जनजा, जनजाति विकास निगम से लिए गए कर्जों के लिए वन टाइम सेटलमेंट योजना को उदार बनाया जाएगा और एवं उसकी इसकी समय सीमा बढ़ाई जाएगी। अभी तक एक हजार से अधिक लोगों ने इस योजना का लाभ लिया है। योजना की समय अवधि बढ़ाने के फलस्वरूप बारह हजार से अधिक लोगों के लिए बारह करोड़ रुपए की ब्याज और जुर्माना राशि की सेटलमेंट हो पाएगी। हिमाचल अध्यक्ष महोदय, ये बहुत महत्वपूर्ण है। हमारे जो अनुसूचित जाति के, अनुसूचित जनजाति के लोग हैं, ओबीसी के हैं, आ, तो बहुत सारे लोगों ने जो है वो कॉरपोरेशन से जो लोन लिए हैं और उसमें हमने तय किया है कि जो लोन देने की स्थिति में नहीं है, वापस करने की स्थिति में नहीं है, तो उसमें उनके लिए मदद का एक रास्ता निकाला जाए तो वन टाइम सेटलमेंट करके जो मूल धनराशि है उसको वो वापस करें और उसमें उसके अतिरिक्त जो है उन पर जो इंटरेस्ट है उस उसको हम माफ़ करने की दिशा में आगे बढ़ करके और इसके अंतर्गत जो है 12 करोड़ रुपए हम जो है वो का लाभ जो है ऐसे इस वर्ग को देने की बात कर रहे हैं। Himachal Pradesh backward classes finance corporation के ऋणियों के ऋणियों के लिए भी वन टाइम सेटलमेंट बनाई जाएगी। अध्यक्ष महोदय, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग विभिन्न संस्थान जैसे बाल देखभाल संस्थान, जिला बाल संरक्षण इकाइयां, वृद्ध आश्रम आदि चला रहा है। इन सभी संस्थानों में कार्यरत विभिन्न श्रेणियों के कर्मियों को दिए जाने वाले मानदेय में एक रूपता लाने के लिए राज्य सरकार की ओर से टॉपअप का प्रावधान किया जाएगा। यह टॉपअप तब तक मिलेगा जब तक कि भारत सरकार इन दरों में संशोधन नहीं करती।
इसी तरह से अध्यक्ष महोदय, मुख्यमंत्री बाल उद्धार योजना के अंतर्गत प्रदेश के बाल बालिका आश्रमों से निकले सभी ऐसे बच्चों, बच्चे जो कि आश्रम छोड़ने के बाद अपनी पढ़ाई जारी न रख पाए पाए हों, को स्वरोजगार के लिए बीस हजार रुपए देने का प्रावधान है। मैं अनुदान राशि को बढ़ाकर के पैंतीस हजार रुपए करने की सहर्ष घोषणा करता हूं। अध्यक्ष महोदय, मैं 2022-23 से राज्य में बेसहारा बच्चों के पुनर्वास तथा उन्हें शिक्षा प्रदान करने के लिए एक नई मुख्यमंत्री असहाय बाल पुनर्वास योजना आरंभ करने की भी घोषणा करता हूं। अध्यक्ष महोदय, यहां मैं कहना जाऊंगा, चाहूंगा, न जाने वो बच्चा किस खिलौने से खेलता है, न जाने वो बच्चा किस खिलौने से खेलता है जो दिन भर बाजार में खिलौने बेचता है। अध्यक्ष महोदय, भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत लगभग चौवन हजार हेक्टेयर क्षेत्र के लिए एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए की लागत से 26 विकास खंडों में 119 जलागम विकास परियोजनाएँ स्वीकृत की गई हैं। इन्हें 2022-23 में आरंभ कर दिया जाएगा। मनरेगा में पंचवटी योजना के तहत 28 वाटिकाओं का निर्माण किया जा चुका है तथा अन्य पर निर्माण कार्य प्रगति पर है। 2022-23 में 2000 अतिरिक्त वाटिकाओं व पार्कों का निर्माण पूरा कर लिया जाएगा। मनरेगा के तहत निजी व वन भूमि में वृक्षारोपण और बागवानी बागवानी स्वीकार्य है। 2022-23 के दौरान वन विभाग के सहयोग से मनरेगा के, के तहत वृक्षारोपण पर 50 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, धार्मिक एवं पर्यटन स्थलों को जोड़ने वाले मार्गों पर निरंतर आवाजाही रहती है। इन सड़कों पर यात्रियों की सुविधा के लिए शौचालय इत्यादि सहित बारह बारह बहुउद्देशीय सुविधा केंद्रों का कन्वर्जेंस कन्वर्जेंस के माध्यम से प्रथम चरण में निर्माण किया जाएगा। ग्रामीण क्षेत्रों में solid and liquid waste management हेतु प्लाज्मा तकनीक से चलने वाले प्लांट का पायलट आधार पर निर्माण किया जाएगा। Plastic solid waste and grey liquid waste management के तहत 8000 गाँवों को लाया जाएगा। साथ ही सभी विकास खंडों को क्रियाशील प्लास्टिक कचरा प्रबंधन से जोड़ा जाएगा। प्रदेश में 870 ग्राम पंचायतों के, के, के प्रधानों सहित 2510 कर्मियों की को आवश्यक प्रशिक्षण दिया जाएगा। छठे राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई अनुशंसा के आधार पर मैं पंचायती राज संस्थाओं के, प्रत, के प्रतिबद्ध दायित्वों के भुगतान के लिए तीन सौ बावन करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित करता हूँ, जो कि 2021-22 से 104 करोड़ रुपए अधिक है।
अध्यक्ष महोदय, पंचायती राज संस्थाओं के प्रतिनिधियों का मानदेय बढ़ाने के लिए मैं सहर्ष घोषणा करता हूं। अध्यक्ष जिला परिषद को तीन हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ पंद्रह हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा और इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करते हुए वर्तमान सरकार के कार्यकाल में सात हजार रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। उपाध्यक्ष जिला परिषद को दो हजार बढ़ोतरी के साथ दस हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में चार हजार रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। सदस्य जिला परिषद को एक हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ छह हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा और इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करते हुए वर्तमान सरकार के कार्यकाल में दो हजार पांच सौ रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। अध्यक्ष पंचायत समिति को दो हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ नौ हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में चार हजार रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। यानी कि आज तक जितना मिलता था लगभग उसके 50 परसेंट जो है जो, जो है इंक्रीज की गई है। उपाध्यक्ष पंचायत समिति को पंद्रह सौ रुपये की पंद्रह सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ छह सौ छह हजार पांच सौ पचास रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करते करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में तीन हजार रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। ये भी लगभग 50 परसेंट के करीब है। इसी प्रकार से अध्यक्ष महोदय, सदस्य पंचायत समिति को एक हजार रुपये की बढ़ोतरी के साथ पांच सौ पांच हजार पांच सौ पचास रुपये प्रति माह मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में दो हजार पांच सौ रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई। प्रधान ग्राम पंचायत को एक हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ पांच पांच हजार पांच सौ पचास रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में ढाई हजार यानी कि दो हजार पांच सौ रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। उप प्रधान ग्राम पंचायत को पांच सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ तीन हजार पांच सौ रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी के को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में एक हजार तीन सौ रुपये प्रति माह की वृद्धि की गई है। सदस्य ग्राम पंचायत को पचास रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन सौ रुपये प्रति तीन सौ तीन सौ रुपये प्रति ग्राम पंचायत बैठक हेतु मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी के साथ को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में पचहत्तर रुपये प्रति बैठक की वृद्धि की गई है। अध्यक्ष महोदय, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत कुल बत्तीस हजार स्वयं सहायता समूह को समूह, समूह का गठन किया गया है, जिसमें लगभग दो लाख पचास हजार से अधिक महिलाएँ जुड़ी हैं। मैं यह घोषणा करता हूँ कि एक नई मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत इन महिलाओं, इन महिला सहायता समूह को निम्न अतिरिक्त सहायता प्रदान की जाएगी। उन सभी स्वयं सहायता समूह को जो कि ग्राम संगठन से जुड़े हैं को रिवॉल्विंग फंड के लिए अगले वित्तीय वर्ष में पच्चीस हजार की वन टाइम अतिरिक्त राशि टॉपअप के रूप में दी जाएगी। इससे इन समूहों को 25 करोड़ रुपए की राशि मिलेगी। आगामी एक वर्ष के लिए ग्रामीण विकास विभाग के तहत बने स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना व प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत शामिल किया जाएगा। वह इन बीमा योजनाओं के वार्षिक प्रीमियम क्रमशः बारह रुपए एवं तीन सौ तीस रुपए का भुगतान राज्य सरकार वहन करेगी। इस पर लगभग दस करोड़ रुपए की राशि व्यय होगी। अध्यक्ष महोदय, कम्युनिटी रिसोर्स पर्सन के कैडर में कृषि सखी, पशु सखी, कृषि उद्योग सखी, वित्त सखी, बैंक सखी आदि को वर्तमान में अपने गृह खंड विकास क्षेत्र में कार्य करने पर प्रतिदिन तीन सौ पचास रुपये मानदेय दिया जाता है। मैं इस मानदेय को तीन सौ पचास रुपये से पाँच सौ रुपये प्रतिदिन, प्रतिदिन करने की सहर्ष घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत श्रेणी एक जिला क्रमशः जिलों क्रमशः शिमला, मंडी, कांगड़ा तथा ऊना में स्वयं समय पर किस्त का भुगतान करने की व्यवस्था में भारत सरकार द्वारा ब्याज उपदान देने के बाद इन समूहों को अधिकतम चार प्रतिशत ब्याज पर ऋण उपलब्ध है। शेष आठ श्रेणी दो जिलों में यह ब्याज दर सात प्रतिशत रहती है। मैं घोषणा करता हूँ कि श्रेणी दो के आठ जिलों के स्वयं सहायता समूह को भी श्रेणी एक के चार जिलों के समरूप चार प्रतिशत की दर से ही ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा। भारत सरकार द्वारा ब्याज उपदान देने के बाद जो भी अतिरिक्त ब्याज देय होगा उसे प्रदेश सरकार द्वारा इंटरेस्ट सबवेंशन के रूप में वहन किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, पिछले वर्ष प्रारंभ की गई स्वर्ण जयंती एसएचजी सहयोग योजना के अंतर्गत के एक नए प्रारूप में इस वर्ष भी जारी रहेगी। इस योजना के माध्यम से स्वयं सहायता समूह को प्रोत्साहन दिया जाएगा। 2022-23 में विभिन्न सहायता समूह के लिए पैंसठ करोड़ रुपए के रुपए व्यय किए जाएँगे। पंचायती राज एवं ग्रामीण विकास के लिए 2022-23 में एक हजार छह सौ बासठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत शिमला में जनता की सुविधा के लिए 2022-23 में 160 करोड़ रुपए की लागत से उनासठ परियोजनाएँ तथा धर्मशाला में एक सौ छियासठ करोड़ रुपए की लागत से पैंसठ परियोजनाएँ पूरी की जाएँगी। शिमला में 104 करोड़ रुपए की लागत से तथा धर्मशाला में एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से नए कार्य आरंभ किए जाएँगे। शहरी स्थानीय निकायों में पार्किंग के निर्माण के लिए कुल लागत का 50 प्रतिशत भाग सरकार द्वारा वहन किया जाता है, जबकि स्थानीय निकायों को शेष 50 प्रतिशत भाग वहन करना होता है। मैं सरकारी अंशदान को बढ़ाकर के पचहत्तर प्रतिशत करने की भी सहर्ष घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना। मुकेश जी सुन रहे हैं मेरे ख्याल में, है ना? सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना, जो भी मन में हो वो सपना ना तोड़ना। कदम कदम पे मिलेगी मुश्किल आपको, बस सितारे चुनने के लिए कभी जमीन ना छोड़ना। तो इसलिए जमीन पर बने रहे। जी जी। अध्यक्ष महोदय, ये हाँ नहीं नहीं, वो ऐसे मुझे लग रहा था कि भाई उनको सुस्ती पड़ गई, इसलिए मैंने उनको जगाना उचित समझा थोड़ा सा। अध्यक्ष महोदय, कोविड 19 महामारी के दौरान शहरी युवाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए 2020 में मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना आरंभ की गई थी। इस लोकप्रियता, इस, इसकी लोकप्रियता के चलते मैं इस योजना को 2022-23 में कुछ संशोधनों सहित जारी रखने की घोषणा करता हूँ, जिस पर 5 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। इस योजना के अंतर्गत शहरी बेरोजगार युवाओं को रोजगार की गारंटी, पात्रता एवं अन्य शर्तों से संबंधित विधेयक विधानसभा में पेश किया जाएगा।
अध्यक्ष महोदय, शहरी स्थानीय निकायों को प्रोत्साहित प्रोत्साहित करने के लिए सरकार ने अटल श्रेष्ठ शहर योजना शुरू की है, जिसके अंतर्गत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाली तीन नगर परिषदों और तीन नगर पंचायतों को अटल श्रेष्ठ शहर पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। अब इस योजना का विस्तार नगर निगमों के लिए भी किया जाएगा। लीगेसी वेस्ट साइट्स को साफ करने के के बाद इन स्थलों पर वृक्षारोपण एवं पौधारोपण करके इनका सौंदर्यीकरण करने के लिए कार्य योजना तैयार की जाएगी, जिसके अंतर्गत उनको पार्क तथा पर्यटन स्थलों के रूप में विकसित किया जाएगा। छठे राज्य वित्त राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई अनुशंसा के आधार पर मैं शहरी स्थानीय निकायों के प्रतिबद्ध दायित्वों के भुगतान के लिए एक सौ सतासी करोड़ रुपए का प्रावधान प्रस्तावित करता हूँ, जो कि 2021-22 से 24 करोड़ रुपए अधिक है। अध्यक्ष महोदय, मैं स्थानीय नगर निकायों के प्रतिनिधियों को प्रतिमाह दिए जाने वाले मान मानदेय को भी निम्न प्रकार से बढ़ाने की सहर्ष घोषणा करता हूँ। महापौर नगर निगम को तीन हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ पंद्रह हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित कर, करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में सात हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी, जो कि लगभग लगभग दुगने के करीब जो है वो हमारी सरकार के दौरान की गई है। उप महापौर नगर निगम को पंद्रह सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ दस हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करते करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में चार हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। काउंसलर नगर निगम को एक हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ छह हजार पचास रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित कर, करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में दो हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह बढ़ोतरी की गई है। अध्यक्ष नगर परिषद को पंद्रह सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ आठ हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में चार हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई, यानी कि 50 परसेंट है पूरा ये। और उसी तरह से अध्यक्ष महोदय, उपाध्यक्ष नगर परिषद को एक हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ छह हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में तीन हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। पार्षद नगर परिषद पाँच सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन हजार रुपये प्रति माह उनको मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी के साथ सम्मिलित करके को, को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में एक हजार तीन सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। प्रधान नगर पंचायत को एक हजार रुपये प्रति एक हजार रुपये की बढ़ोतरी के साथ छह हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में तीन हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई। उप प्रधान नगर पंचायत को एक हजार रुपये बढ़ोतरी के साथ पाँच हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में दो हजार दो सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। सदस्य नगर पंचायत को पाँच सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन हजार रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके वर्तमान सरकार के कार्यकाल में पंद्रह सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई। शहरी विकास के लिए 2022-23 में 713 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में शिक्षा शिक्षा सुविधाओं में हुए विस्तार के बारे में न केवल राष्ट्रीय बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी बहुत सी पुस्तकों तथा रिपोर्टों में वर्णन मिलता है। मेरे पिछले अभिभाषण अभिभाषणों में घोषित शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाने के प्रयासों को आगे बढ़ाते हुए मैं निम्न छह सूत्रीय कार्य योजना को लागू करने की घोषणा करता हूँ, जो कि इस प्रकार है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को क्रियान्वयन शिक्षा के क्षेत्र का क्रियान्वयन। शिक्षा के क्षेत्र में राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत चरणबद्ध ढंग से सरकारी प्राथमिक पाठशालाओं में तीन से छह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षा कक्षाएँ आरंभ की गई हैं। इनका और विस्तार किया जाएगा। सभी राजकीय माध्यमिक उच्च और वरिष्ठ माध्यमिक पाठशालाओं में मिश्रित मोड पर मोड के माध्यम से रियल टाइम ऑनलाइन टीचिंग आरंभ की जाएगी। इससे लगभग छह लाख छात्र लाभान्वित होंगे। राज्य की सभी पाठशालाओं में एक नई श्रेष्ठ शिक्षा गुणवत्ता प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत प्रदर्शन के आधार पर रैंकिंग की जाएगी तथा राज्य के शीर्ष तीन स्कूलों को नगद पुरस्कार दिए जाने की घोषणा करता हूँ। इस योजना के अंतर्गत प्रत्येक जिले के तीन शीर्ष पाठशालाओं को भी नगद पुरस्कार दिया जाएगा। सूत्र दो, आईटी के माध्यम से गुणवत्ता में सुधार। विगत दो वर्षों में प्राथमिक से लेकर कॉलेज तक गुणवत्ता को सुनिश्चित करने के लिए मेरे द्वारा घोषित तीन योजनाओं, योजनाएँ अपने उद्देश्य में सफल होती दिख रही हैं। इन योजनाओं के अंतर्गत निम्न प्रस्ताव, निम्न प्रस्तावित हैं। नंबर एक, स्वर्ण जयंती ज्ञानोदय क्लस्टर श्रेष्ठ विद्यालय, जिसके अंतर्गत 100 नए राजकीय प्राथमिक विद्यालय। नंबर दो, स्वर्ण जयंती उत्कृष्ट विद्यालय, जिसके अंतर्गत अठासठ नए वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय तथा नंबर तीन, स्वर्ण जयंती उत्कृष्ट विद्यालय, जिसके अंतर्गत 10 नए राजकीय विद्यालय 2022-23 में शामिल किए जाएँगे। मैं 2022-23 में इन तीनों योजनाओं को और अधिक बल देना चाहूँगा। योजनाओं के कार्यान्वयन में आईटी की विशेष भूमिका होगी। इन तीनों इन तीनों योजनाओं पर चौवन करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। सूत्र तीन, मेधा प्रोत्साहन योजना, मे, मेधा प्रोत्साहन, यानी कि जो बच्चे अच्छे पढ़ने वाले हैं उनको और प्रोत्साहित करने की दृष्टि से। वर्तमान में राज्य सरकार द्वारा अनेक छात्रवृत्ति योजनाएँ चलाई जा रही हैं। इनमें से बहुत सी ऐसी भी हैं जिनमें कई वर्षों से संशोधन नहीं हुआ। इन सभी योजनाओं पर पुनः विचार करके करते हुए मैं घोषणा करता हूँ कि महर्षि वाल्मीकि छात्र छात्रवृत्ति योजना, इंदिरा गांधी उत्कृष्ट छात्रवृत्ति योजना, कल्पना चावला छात्रवृत्ति योजना, डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्रवृत्ति योजना तथा स्वामी विवेकानंद उत्कृष्ट छात्रवृत्ति योजना, जिनमें से जिनमें सात सात सौ रुपये से लेकर एक हजार रुपये एक हजार दो सौ पचास रुपये तक का प्रावधान है, को बढ़ा करके एक हजार पचास रुपये प्रति माह अर्थात अठारह हजार रुपये प्रति वर्ष किया जाएगा। राष्ट्रीय मिलिट्री कॉलेज छात्रवृत्ति योजना तथा सैनिक स्कूल छात्रवृत्ति योजना में यह राशि बढ़ा करके दो हजार रुपये प्रति माह तथा अर्थात चौबीस हजार रुपये प्रति वर्ष किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, इसके अतिरिक्त मैं विशेष रूप से सदन का ध्यान आर्म्ड फोर्स फोर्सेस में शहीद अथवा विकलांग हुए जवानों के बच्चों को दी जाने वाली छात्रवृत्ति योजना की तरफ आकृष्ट करना चाहता हूँ। यह आश्चर्य का विषय है कि इस छात्रवृत्ति योजना में वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से कोई भी वृद्धि नहीं हुई तथा अभी तक छात्रों के लिए मात्र तीस रुपए से दो सौ रुपये प्रति माह का ही प्रावधान है। मैं इस विसंगति को दूर करते हुए इस योजना में इस योजना में भी उपरोक्त वर्णित योजनाओं के समरूप वृद्धि करते हुए एक हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह अर्थात अठारह हजार रुपये प्रति वर्ष करने की घोषणा करता हूँ। इसके अतिरिक्त मैं आईआरडीपी छात्रवृत्ति योजना, जिसमें वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से कोई वृद्धि नहीं हुई है, को पुनः पुनर्नामित करते हुए एक नई मुख्यमंत्री विद्यार्थी कल्याण योजना की घोषणा करता हूँ तथा इसमें वृद्धि भी प्रस्ताव प्रस्तावित करता हूँ। मैं छात्रों के लिए इसे तीन सौ रुपये प्रति वर्ष से बढ़ा करके एक हजार पाँच सौ रुपये प्रति वर्ष तथा छात्रों छात्राओं के लिए छह सौ रुपये से बढ़ा करके दो हजार रुपये प्रति वर्ष करता हूँ। महाविद्यालयों में पढ़ रहे छात्रों के लिए एक हजार दो सौ रुपये प्रति वर्ष से बढ़ा करके पाँच हजार रुपये प्रति वर्ष तथा छात्रावास में रह रहे छात्रों के लिए दो हजार चार सौ रुपये प्रतिवर्ष से बढ़ाकर के छह हजार रुपये प्रतिवर्ष किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मैं कक्षा तीन के पचास मेधावी छात्रों के लिए एक नई बाल प्रतिभा छात्रवृत्ति योजना शुरू करने की भी घोषणा करता हूं। मेरिट के आधार पर चौथी और पांचवीं कक्षाओं तक तीन हजार रुपये प्रति वर्ष छात्रवृत्ति प्रदान की जा, जाएगी। इन सभी योजनाओं में वृद्धि से तीस हजार विद्यार्थी लाभान्वित होंगे। इन सभी योजनाओं पर पंद्रह करोड़ रुपए अतिरिक्त व्यय किए जाएंगे। राजकीय विश्वविद्यालयों में शोध छात्र ऐसे भी हैं जिन्हें किसी भी स्रोत से कोई फेलोशिप प्राप्त नहीं होती। आर्थिक कारणों से ऐसे विद्यार्थियों को शोध कार्य करने में कोई बाधा ना हो, बाधा ना आए, इसको ध्यान में रखते हुए मैं 2022-23 से एक नई मुख्यमंत्री शोध प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन की तिथि से शोध के प्रारंभिक तीन वर्षों तक शोधार्थी को तीन हजार रुपये प्रति माह फेलोशिप देने की भी घोषणा करता हूं। यह योजना शोध शोध के क्षेत्र में मेधावी विद्यार्थियों के लिए न केवल सहायक होगी, बल्कि साथ ही उच्च स्तरीय शोध भी, शोध को भी बढ़ावा देगी। अध्यक्ष महोदय, सूत्र चार, समाज एवं अभिभावकों की भागीदारी। राज्य की शिक्षा प्रणाली तथा शिक्षा गुणवत्ता में सुधार हेतु छात्रों के अभिभावकों तथा शिक्षकों के बीच एक वर्ष के, एक वर्ष में कम से कम तीन दिन संवाद अनिवार्य रूप से सुनिश्चित किया जाएगा। सूत्र पांच, पर्यावरण एवं प्रकृति से परिचय। अध्यक्ष महोदय, सौर ऊर्जा ऊर्जा को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से 2022-23 में 50 राजकीय महाविद्यालयों, 50 पाठशालाओं और और 20 आईटीआई में सौर ऊर्जा पैनल सिस्टम स्थापित किए जाएंगे। वन विभाग तथा आयुष विभाग के सहयोग से 2022-23 में 200 राजकीय विद्यालयों तथा 50 राजकीय महाविद्यालयों में आयुष वाटिकाओं की स्थापना की जाएगी, जिसमें दुर्लभ औषधीय पौधों तथा जड़ी बूटियों का रोपण किया जाएगा। सूत्र छह, अध्यक्ष महोदय, रोजगार परामर्श। छात्रों के मार्गदर्शन तथा कैरियर परामर्श की दृष्टि से सभी उच्च एवं वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों में कैरियर परामर्श मार्गदर्शन प्रकोष्ठ स्थापित किए जाएंगे। इसके साथ ही रोजगार प्रदान करने के उद्देश्य से सभी राजकीय महाविद्यालयों, संस्कृत महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों में career guidelines and placement cell की स्थापना की जाएगी और जहां ये पहले से ही विद्यमान हैं उन्हें और सुदृढ़ किया जाएगा।
अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूंगा, किताब और कलम हर बच्चे की तकदीर बदलेगी, किताब और कलम हर बच्चे की तकदीर बदलेगी, ज्ञान की ज्योति हिमाचल की तस्वीर बदलेगी। अध्यक्ष महोदय, शिमला में हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय 1970 में स्थापित हुआ था। विगत बावन वर्षों में प्रदेश के लिए यह एकमात्र राज्य विश्वविद्यालय था। मैं घोषणा करता हूं कि मंडी में बन रहा सरदार पटेल विश्वविद्यालय अप्रैल 2022 से कार्य करना आरंभ कर देगा। अध्यक्ष महोदय, सबसे अधिक कर्मचारी शिक्षा विभाग में हैं और इनमें से कुछ संवर्गों के सर्विस मैटर्स लंबे समय से लंबित हैं। पिछले बजट में मैंने उन्हें सुलझाने की बात की थी। इस संदर्भ में मैं यह कहना चाहूंगा कि बीएड तथा टेट योग्यता प्राप्त शास्त्री तथा भाषा अध्यापकों का पदनाम टीजीटी संस्कृत तथा टीजीटी हिंदी किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, ये बहुत लंबे समय से उस वर्ग की मांग थी, हमेशा इस बात को लेकर के वो हमसे आग्रह करते थे और मैं समझता हूं कि इस निर्णय के साथ, इस घोषणा के साथ उनकी बहुत लंबे समय से जो लंबित मांग थी वो पूरी हो रही है, उसका समाधान हो रहा है। अध्यक्ष महोदय, प्रवक्ता स्कूल कैडर तथा प्रवक्ता स्कूल न्यू श्रेणियों का समान पदनाम प्रवक्ता स्कूल किया जाएगा। ये भी एक बहुत बड़ा एक आपस में वो चला होता, उसमें भी अब मुझे लगता है कि इसके माध्यम से उनकी समस्या का समाधान काफी हद तक हो जाएगा। इसके अतिरिक्त टीजीटी से प्रवक्ता पदोन्नत हो चुके अध्यापकों को मुख्य अध्यापक अध्यापक बनने के लिए एक विकल्प दिया जाएगा। शिक्षा क्षेत्र के लिए 2022-23 में 8,412 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, मुझे यह बताते हुए हर्ष हो रहा है कि सुंदरनगर स्थित जवाहरलाल नेहरू इंजीनियरिंग महाविद्यालय में आगामी सत्र से कंप्यूटर साइंस में बीटेक तथा सिविल इंजीनियरिंग में एमटेक प्रोग्राम आरंभ किए जाएंगे। कंडाघाट कंडाघाट स्थित राजकीय महिला बहुतकनीकी संस्थान में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग व राजकीय बहुतकनीकी संस्थान तलवाड़ा तल, तलवाड़ में फार्मेसी के डिप्लोमा कोर्स आरंभ किए जाएंगे। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में चार नए राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान नामक लाड़ाघाट, नैना देवी, श्री श्री नैना देवी जिला बिलासपुर एवं कटौला जिला मंडी तथा धाटीधार और बेचर का बाग जिला सिरमौर में खोलने हेतु डीपीआर बनाई जाएंगी।
अध्यक्ष महोदय, मैं प्लम्बिंग, वेल्डिंग, इलेक्ट्रीशियन तथा फ्रिज एवं एसी मुरम्मत जैसी सेवाओं को प्रदेश की जनता को उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से एक नई कौशल आपके द्वार योजना आरंभ करने की भी घोषणा करता हूँ। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के जिन औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान संस्थानों में जो ट्रेड चल रहे हैं, उनके माध्यम से उन संस्थानों के नजदीक रह रहे उपभोक्ताओं को यह सेवाएँ न्यूनतम दरों पर उपलब्ध की जाएँगी। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, जिसमें कौशल होगा वही कुशल होगा, जिसमें कौशल होगा वही कुशल होगा, कौशल के दम पर ही वह सफल होगा। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में स्वास्थ्य सेवा में विस्तार के लिए केंद्र सरकार द्वारा उधार उदार वित्तीय संसाधन उपलब्ध करवाए गए हैं। 2021-22 में भारत सरकार से प्राप्त 419 करोड़ रुपए तथा 2022-23 में विभिन्न केंद्रीय प्रायोजित कार्यक्रमों के अंतर्गत उपलब्ध 848 करोड़ रुपए को मिलाकर के 2022-23 के अंत तक भारत सरकार के माध्यम से प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं के लिए लगभग एक हजार दो सौ सतासठ करोड़ रुपए की सहायता उपलब्ध होगी। मैं प्रदेश की जनता की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का, श्री नरेंद्र मोदी जी का इस सहायता के लिए हृदय की गहराइयों से आभार व्यक्त करता हूँ। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के अनु, के पूरक के रूप में हमारी सरकार द्वारा 1 जनवरी 2019 से मुख्यमंत्री हिमाचल हेल्थ केयर योजना हिम केयर आरंभ की गई थी। इस योजना के अंतर्गत अब तक दो लाख चालीस हजार लाभार्थियों को दो सौ अठारह करोड़ रुपए की लागत से निःशुल्क चिकित्सा सेवाएँ प्रदान की गई हैं। मैं घोषणा करता हूँ कि हिम केयर कार्ड की नवीनीकरण अवधि एक साल से बढ़ा करके तीन साल कर दी जाएगी। इसमें अध्यक्ष महोदय कठिनाई आ रही थी लोगों को कि, कि हर साल रिन्यूअल करनी पड़ रही थी। उसमें रिन्यूअल के बाद जो है इसको कई बार कई कुछ लोग नहीं कर पाते थे, तो इसलिए तीन साल के लिए इसके रिन्यूअल का हमने पीरियड किया है। हिमकेयर में नए परिवारों का पंजीकरण जनवरी से मार्च माह में होता है। मैं यह घोषणा करता हूँ कि इस योजना में नए परिवारों का पंजीकरण अब पूरा वर्ष होता रहेगा। इसके अतिरिक्त हिमकेयर के अंतर्गत अध्यक्ष महोदय, इसके अतिरिक्त हिमकेयर के अंतर्गत प्रदेश की विभिन्न जेलों में बंदियों बंदियों को भी लाया जाएगा। इस हिम केयर के अंतर्गत जो जेल में जो हमारे सजा याफ्ता लोग हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश के दूरदराज क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाएँ स्वास्थ्य सुविधाएँ घर द्वार उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से मैं एक नई मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक एम थ्री सी, ये बड़ा महत्वपूर्ण है जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं। मुख्यमंत्री मोबाइल क्लिनिक जो है एम थ्री सी, उसका छोटा नाम रखा शॉर्टकट में, योजना की योजना को शुरू करने की घोषणा करता हूं। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में एक मोबाइल क्लिनिक चलाया जाएगा। इस इसमें बेसिक स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध करवाने के लिए जरूरी उपकरण होंगे। इसमें एक डॉक्टर द्वारा अपनी टीम के साथ गाँव में जाकर चिकित्सा सुविधा सुविधा दी जाएगी। इसमें डॉक्टर एक पारिवारिक डॉक्टर की तरह कार्य करेगा। कोविड से उत्पन्न स्थिति से निपटने हेतु तथा स्वास्थ्य सुविधाओं से वंचित रहने वाले लोगों के लिए यह योजना एक वरदान साबित होगी। इसको हमने अभी एक तरह का पायलट बेसिस पर इसको अठासठ की अठासठ विधानसभा क्षेत्र में शुरू करने का निर्णय किया है और इसकी सफलता बेहतर होगी तो आने वाले समय में इसका और एक्सपेंशन करने की भी इसमें जो है वो गुंजाइश जो है उसको भी करेंगे। अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय, हृदय रोगों से पीड़ित हृदय रोगों से पीड़ित रोगियों की बढ़ती संख्या के दृष्टिगत आईजीएमसी, आरपीएमसी टांडा में उपलब्ध कैथ लैब की सुविधा के अतिरिक्त आयुर्विज्ञान महाविद्यालय हमीरपुर तथा नाहन में भी यह सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। इस पर कुल 20 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। कैंसर के मरीजों की सुविधा हेतु आरपीएमसी टांडा में पैट स्कैन एवं ब्रेकीथेरेपी तथा आयुर्वेदिक महाविद्यालय नेरचौक में पैट स्कैन एवं एमआरआई की सुविधा उपलब्ध करवाने की भी मैं घोषणा करता हूं। इस पर इकसठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। आयुर्विज्ञान महाविद्यालय नेरचौक में एक व्यापक स्तनपान प्रबंधन केंद्र स्थापित किया जाएगा, जहां दानकर्ताओं के दूध से संग्रहण करने एवं प्रशिक्षण, संरक्षण तथा वितरण की व्यवस्था होगी, जिससे उपचाराधीन नवजात शिशुओं को दूध की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, 2022-23 में प्रत्येक स्वास्थ्य खंड में एक मॉडल प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र विकसित किया जाएगा, जिसमें इंडियन पब्लिक हेल्थ स्टैंडर्ड्स के मानकों वाली सुविधाएं सुनिश्चित की जाएंगी। इस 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 समय प्रदेश में नेशनल एम्बुलेंस सेवाएं 108 के अंतर्गत एक सौ अठानवे एम्बुलेंसें चलाई जा रही हैं। इनके रिस्पांस टाइम को कम करने के लिए करने के उद्देश्य से 50 नई एम्बुलेंस एम्बुलेंसों को क्रय किया जाएगा, जिस पर 15 करोड़ रुपए खर्च किया जाएंगे।
अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, पूरा और निःशुल्क इलाज मिले सबको, यह था हमारा सपना। आयुष्मान भारत हिम केयर से बना स्वस्थ हिमाचल अपना। अध्यक्ष महोदय अध्यक्ष महोदय, स्वास्थ्य संस्थानों में बेहतर चिकित्सा सुविधा सुनिश्चित करने के लिए चिकित्सा अधिकारियों के विशेषज्ञ विशेषज्ञ डॉक्टर की स्थापना की जाएगी। प्रत्येक नए आयुर्विज्ञान महाविद्यालय क्रमशः नाहन, चंबा, नेरचौक तथा हमीरपुर में फैकल्टी और अन्य श्रेणी के समुचित पद भरे जाएँगे। कोविड के दुष्प्रभावों से निपटने के लिए प्रदेश में कार्यरत चिकित्सकों द्वारा सराहनीय सेवाएँ प्रदान की गई हैं। विगत वर्षों में स्वास्थ्य संस्थानों का व्यापक विस्तार हुआ है। इसको देखते हुए मैं यह यह घोषणा करता हूँ, चिकित्सा अधिकारियों के 500 नए पद हिमाचल प्रदेश में सृजित किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, इस बात को हम देख रहे थे कि जो हमारा डॉक्टर्स का जो कैडर है, वो कैडर जो है वो लगभग 2400 के करीब है और वो पूरा का पूरा भरा हुआ है, लेकिन हेल्थ सेक्टर में पिछले काफ़ी अरसे से पूर्व की सरकार में भी, वर्तमान सरकार में भी बहुत बड़ा एक्सपेंशन हुआ है और इसलिए ये बहुत आवश्यक था क्योंकि कैडर जो है वो उसको बढ़ाने की आवश्यकता थी। 500 नए डॉक्टरों के पद सृजित किए जाएँगे ताकि दूर दराज के इलाके जहाँ एक्सपेंशन की गई है, नए संस्थान खुले हैं हमारे स्वास्थ्य के, वहाँ डॉक्टर उपलब्ध हो सकें। इस बात को ये सुनिश्चित करेंगे। अध्यक्ष महोदय, स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए 2022-23 में दो हज़ार सात सौ बावन करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। 2022-23 में हमारी सरकार 100 आयुष औषधालयों को वेलनेस सेंटर के रूप में स्तरोन्नत करेगी। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रयासों से योग ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाई है तथा संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस घोषित किया गया। हमारी सरकार योग के प्रचार एवं प्रसार के लिए हमेशा प्रयासरत रही है। इसी श्रृंखला में, इसी श्रृंखला में आयुष विभाग द्वारा आयुष वेलनेस सेंटर में महिला एवं पुरुष योग प्रशिक्षकों के रूप में आरोग्य मित्र लगाए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश सरकार घरेलू तथा कृषि उपभोक्ताओं की बिजली बिलों पर दिए जा रहे अनुदान को अग्रिम रूप से बिजली बोर्ड को अदा कर रही है। इस पर हमारी सरकार अगले वर्ष 500 करोड़ रुपए उपदान प्रदान करेगी। हमारी सरकार 1 अप्रैल 2022 से चार लाख चालीस हजार ऐसे घरेलू उपभोक्ताओं जिनकी मासिक बिजली खपत 60 यूनिट तक है, उन्हें जीरो बिलिंग की जाएगी।
और इकसठ और इकसठ से 125 यूनिट तक खपत करने वाले सात लाख उपभोक्ताओं को एक रुपए प्रति यूनिट की दर से बिजली उपलब्ध करवाई जाएगी। इसके अलावा किसानों को राहत देने के लिए बिजली की दर की दर 50 पचास पैसे प्रति यूनिट से घटा करके 30 पैसे प्रति यूनिट किया जाएगा। इन रियायतों से बिजली उपभोक्ताओं को वार्षिक लगभग 100 करोड़ रुपए का लाभ मिलेगा। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार प्रदेश में 24 24 इंटू सेवन विश्वसनीय बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है। गुणवत्तापूर्ण विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए मेरी सरकार 12 अतिरिक्त एचटी योजनाओं पर कार्य कर रही है। एक अतिरिक्त एचटी योजना 2022-23 में शुरू किया जाएगा। बढ़ते लोड को देखते हुए मौजूदा प्रणाली में तीन सौ तिरानवे एमवी क्षमता की वृद्धि की जाएगी, जिससे वोल्टेज की समस्या कम होगी। अध्यक्ष महोदय, कम वोल्टेज की समस्या को समाप्त करने के लिए तैतीस ग्यारह केवी एचटी केंद्रों के निर्माण तथा मौजूदा तैतीस ओब्लिक ग्यारह केवी एचटी केंद्रों की क्षमता के विस्तार हेतु 2022-23 में 23 नई यो, योजनाएँ शुरू की जाएँगी, जिससे संबंधित क्षेत्रों में विद्युत आपूर्ति की गुणवत्ता में सुधार होगा। अध्यक्ष महोदय, मुख्यमंत्री रोशनी योजना के अंतर्गत पात्र बारह हजार सात सौ पैंसठ निर्धन परिवारों को निःशुल्क विद्युत कनेक्शन उपलब्ध करवाए गए हैं। इस योजना के अंतर्गत 2022-23 में 5000 परिवारों को कनेक्शन दिए जाएँगे। हमारी सरकार विद्युत वितरण नेटवर्क में मौजूदा लकड़ी के खंभों को 100 प्रतिशत बदलने हेतु प्रतिबद्ध है। 2022-23 में लगभग 20,000 लकड़ी के खंभों को लोहे के खंभों से बदलकर इस कार्य को संपूर्ण कर दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूंगा, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। अध्यक्ष महोदय, हाल ही में घोषित ऊर्जा नीति में राज्य राज्य को 2030 तक हरित ऊर्जा राज्य बनाने पर बल दिया गया है। मेरी सरकार ने बड़े पैमाने पर पंप भंडारण परियोजनाओं के निर्माण को प्रोत्साहित करने का लक्ष्य रखा है। 2022-23 में 1000 मेगावाट क्षमता की जल विद्युत परियोजनाएँ जनता की सेवा में समर्पित कर दी जाएँगी। साथ ही साथ ही साथ चार नई विद्युत परियोजनाएँ साई कोठी फर्स्ट 15 मेगावाट, देवकोठी 16 मेगावाट, साई कोठी टू 16.5 मेगावाट तथा हेल अठारह मेगावाट का निर्माण प्रारंभ किया जाएगा। इन परियोजनाओं का निर्माण जर्मनी के डेवलपमेंट बैंक के एफ डब्ल्यू की सहायता से होगा। अध्यक्ष महोदय, 2021-22 में एचपीपीटीसीएल ने लगभग तीन तीन सौ साठ करोड़ रुपए की लागत से अनेक ट्रांसमिशन लाइनें विकसित की हैं। 2022-23 में एचपीपीटीसीएल ने सात एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज ईएचवी सब स्टेशनों के निर्माण को पूरा करने का लक्ष्य रखा है। 231 सर्किट किलोमीटर की कुल लंबाई वाली पाँच ट्रांसमिशन लाइनों तथा कुनिहार में संयुक्त नियंत्रण केंद्र के निर्माण को पूरा किया जाएगा। इन तेरह परियोजनाओं पर 645 करोड़ रुपए खर्च किए जाएँगे। फ्रेंच फ्रेंच विकास एजेंसी एफ एएफडी से चांजू थ्री जल विद्युत परियोजना और देवथल चांजू जल विद्युत परियोजना के वित्त पोषण के लिए सहमति दी है। एएफडी और भारत सरकार के बीच 800 करोड़ रुपए की राशि के क्रेडिट सुविधा समझौते सीएफए पर हस्ताक्षरित हस्ताक्षर किए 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 हैं। दोनों परियोजनाएँ, दोनों परियोजनाओं को टेंडर प्रक्रिया की टेंडर प्रक्रिया शीघ्र पूरी की जाएगी। दोनों परियोजनाओं का निर्माण 2022-23 में शुरू कर दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, स्पीति में बिजली की उपलब्धता तथा गुणवत्ता में सुधार के लिए बिजली बोर्ड तथा solar energy corporation of India limited के मेरा निवेदन है कि भाई शांति बनाए रखें, चाहे ऊपर बैठे हैं चाहे नीचे बैठे हैं सभी। अध्यक्ष महोदय, स्पीति में बिजली की उपलब्धता तथा गुणवत्ता में सुधार के लिए बिजली बोर्ड तथा solar energy corporation of India limited के संयुक्त उद्यम द्वारा काजा में एक M M W H battery भंडारण प्रणाली सहित दो एम डब्ल्यू क्षमता के सौर संयंत्र की स्थापना की जा रही है, जो 2022-23 में चालू कर दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, ग्रिड कनेक्टेड रूफ टॉप सौर सौर ऊर्जा को आम जनता तक पहुँचाने के लिए तथा हरित ऊर्जा संकल्प हासिल करने करने हेतु मैं इन संयंत्रों पर वर्तमान उपदान राशि को चार हजार रुपये से बढ़ाकर के छह हजार रुपये प्रति किलोवाट करने की सहर्ष घोषणा करता हूँ। यह उपदान राशि घरेलू उपभोक्ताओं को भी देय होगी। अध्यक्ष महोदय, ऊर्जा के क्षेत्र में सौर ऊर्जा की भी प्रदेश में बहुत संभावनाएँ हैं, जिनका अभी समुचित दोहन नहीं हुआ है। एसजेवीएनएल द्वारा 2022-23 में 600 किलो 600 करोड़ रुपए की निवेश से 150 मेगावाट क्षमता की सोलर परियोजनाएँ स्थापित की जाएँगी। प्रदेश में इससे युवाओं को रोजगार के नए अवसर प्राप्त होंगे। वो रोज वो सौर ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में भी यह अच्छी पहल होगी। अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से इस सदन को सूचित करना चाहूँगा कि जल जीवन मिशन के अंतर्गत अब अब तक आठ लाख पैंतीस हजार नल कनेक्शन दिए गए हैं। इसकी तुलना में पिछले बहत्तर वर्षों में सात लाख तिरसठ नल कनेक्शन दिए गए हैं। हमारी सरकार की यह अभूतपूर्व उपलब्धि जनवरी 2022 तक सतारह लाख अट्ठाईस हजार ग्रामीण परिवारों में से पंद्रह लाख पंद्रह लाख नवासी हजार परिवारों को पेयजल कनेक्शन प्रदान किए कर दिए गए हैं। 2022 के अंत तक प्रदेश के सभी ग्रामीण परिवारों को घरेलू नल कनेक्शन दिए, दिए जाएँगे। 2021-22 में इस कार्यक्रम के अंतर्गत लगभग 1500 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। मुझे यह बताते हुए प्रसन्नता है कि हिमाचल प्रदेश रा, पर, हिमाचल प्रदेश राष्ट्र का पहला राज्य है जिसे वर्ष 2021-22 में इस योजना की चौथी किश्त भी प्राप्त हुई, यानी कि पूरे देश भर में सबसे बेहतरीन काम जो है जल जीवन मिशन के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश ने किया है। अध्यक्ष महोदय, जल जीवन मिशन के अंतर्गत सभी ग्रामीण परिवारों को पेयजल कनेक्शन प्रदान करने के बाद हमारी सरकार का लक्ष्य इन घरों को सुचारू रूप से पेयजल आपूर्ति करने का है। इसके लिए सेंसर आधारित तकनीक की सहायता से रियल टाइम बेसिस पर पेयजल उपलब्धता तथा आपूर्ति की सूचना उपलब्ध करवाई जाएगी। यहाँ अध्यक्ष महोदय, मैं ये कहना चाहूँगा, सोचने से कहाँ मिलते हैं, सोचने से कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलना भी जरूरी है मंजिल पाने के लिए। इसलिए सोचते ही ना रहे। अध्यक्ष महोदय, 2018-19 का बजट प्रस्तुत करते समय निर्मित कल्चरल कमांड अध्यक्ष महोदय, 2018-19 के बजट प्रस्तुत करते समय निर्मित कल्चरेबल कमांड एरिया सीसीए का केवल 45 प्रतिशत ही उपयोग हो पाता था। हमारी सरकार के सफल प्रयासों के चलते दिसंबर 2021 बाईस दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत के अंत तक लगभग लगभग इक्यावन प्रतिशत सीसीए का उपयोग किया जाने लगा है। प्रदेश में विद्यमान सिंचाई योग्य तीन दशमलव तीन पाँच लाख हेक्टेयर क्षेत्र में से अब तक एक दशमलव आठ सात लाख हेक्टेयर सीसीए का निर्माण किया जा चुका है। सिंचाई सुविधाओं में विस्तार के उद्देश्य से 2022-23 में 9000 हेक्टेयर सीसीए के अतिरिक्त वृद्धि की जाएगी तथा 6500 हेक्टेयर सीसीए के लिए कमांड एरिया डेवलपमेंट किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, वर्तमान में सिंचाई क्षेत्र की कार्य योजनाएँ 80 के दशक में बनाए गए मास्टर प्लान के अनुरूप कार्यान्वित की जा रही हैं। जीआईएस के माध्यम से पूरे प्रदेश में पूरे प्रदेश के लिए एक नया मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा, जिससे कि किसान बंध किसान बंधुओं को कम से कम समय में प्रभावी सिंचाई सुविधाएँ उपलब्ध हो सकें। 2022-23 के दौरान निम्न पाँच बड़ी पेयजल योजनाओं को जनता को समर्पित करने की घोषणा करता हूँ। पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से एम्स, बिलासपुर और हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज के लिए कोल डैम उठाऊ पेयजल योजना। 110 करोड़ की लागत से तरखोल, तरखोला और अन्य गाँव के लिए पेयजल योजना। 121 करोड़ की लागत से सिराज और बालीचौकी क्षेत्र के उनतीस उन्नीस पंचायतों के लिए पेयजल संवर्धन योजना। एक करोड़ रुपए की लागत से कमलाहा व मंडप क्षेत्र के विभिन्न गाँवों के लिए पेयजल योजना। छप्पन करोड़ की लागत से डलहौजी के अंतर्गत सलूनी, मंजी, सुंदाई इत्यादि क्षेत्रों में संवर्धन पेयजल योजना। आपको भी पानी पानी पिला रहे हैं। और अध्यक्ष महोदय, इन पाँच योजनाओं के लगभग एक लाख पच्चीस हजार लोग, एक लाख पच्चीस हजार के लगभग लोग लाभान्वित होंगे। 2022 में, 2022-23 में निम्नलिखित चार उठाऊ पेयजल योजना को लोकार, लोकार्पण किया जाएगा। छह करोड़ ग्यारह लाख की लागत से भुंतर में जरी ब्राघा योजना, जिसे दो सौ छप्पन हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाएगी। नौ करोड़ सतानवे लाख की लागत से कुल्लू ग्राम पंचायत बंदरोल के गिंडौर, बनोगी, बबेली और सेरी ग्राम समूह को समूह हेतु योजना, जिससे चार सौ सतारह हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाएगी। जिला कुल्लू में ही दो करोड़ इकतीस लाख की लागत से सेरी मशगल योजना, जिससे तिरानवे हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी। ग्राम पंचायत सिका, सिकावरी के लिए दो करोड़ अठासी लाख की लागत से योजना जिससे 120 हेक्टेयर भूमि सिंचित होगी। अध्यक्ष महोदय 2022-23 में निम्नलिखित मल निकासी योजनाओं को जनता को समर्पित किया जाएगा। 20 करोड़ 90 लाख की लागत से काला अम्ब के लिए मल निकासी योजना, 14 करोड़ इक्यावन लाख की लागत से त्रि, त्रिलोकपुर खैरी के लिए मल निकासी योजना, 13 करोड़ अट्ठासी लाख की लागत से परमाणु जोन वन के लिए मल निकासी योजना, चार करोड़ तेईस लाख की लागत से ठेऊ क्षेत्र के लिए मल निकासी योजना, दो करोड़ इक्यासी लाख की लागत से कोटखाई क्षेत्र के लिए मल निकासी योजना, दो करोड़ पैंतालीस लाख की लागत से महतपुर के लिए मल निकासी योजना, दो करोड़ ग्यारह लाख की लागत से सुन्नी के लिए मल निकासी योजना। अध्यक्ष महोदय 2022-23 के दौरान एक राज्य स्तरीय जल प्रशिक्षण प्रयोगशाला की स्थापना की जाएगी, जिसमें भारत सरकार के uniform drinking water quality monitoring protocol के अनुसार लगभग 70 प्रकार के परीक्षण करने की सुविधा होगी। अध्यक्ष महोदय, पानी का कुशल प्रबंधन ही लंबे समय तक इसकी उपलब्धता को बनाए रख सकता है। मैं मैं अध्यक्ष महोदय यहाँ ये कहना चाहूँगा, पानी हूँ, जल हूँ, नीर हूँ मैं, मुझे यूँ ना व्यर्थ बहाया करो, बन पड़े जितना भी तुमसे, मुझे उतना ही तुम बचाया करो। अध्यक्ष महोदय, जल शक्ति जल शक्ति विभाग के लिए 2022-23 में दो हज़ार सात सौ बहत्तर करोड़ रुपए की का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, वर्तमान में प्रदेश में लगभग उनतालीस हजार किलोमीटर लंबी वाहन योग्य सड़कें हैं, जिसमें से लगभग बत्तीस हजार किलोमीटर लंबी सड़कें लंबी पक्की सड़कें हैं। गत वर्ष पंचायतों के पुनर्गठन के फलस्वरूप कुल पंचायतों की संख्या बढ़कर के तीन हजार छह सौ पंद्रह हो गई है। इनमें से तीन हजार पाँच सौ छप्पन पंचायतें सड़क के माध्यम से जुड़ी हुई हैं। शेष बची हुई उनसठ पंचायतों में से 20 पंचायतों को 2022-23 में सड़कों से जोड़ दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, 2022-23 में प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के अंतर्गत 1500 किलोमीटर लंबी सड़कें बनाई बनाई जाएँगी, जिनमें से 300 किलोमीटर की लंबी सड़कें तथा 1200 किलोमीटर लंबी सड़कों का उन्नयन किया जाएगा। इसी कार्यक्रम के अंतर्गत 23 पुलों का निर्माण किया जाएगा, 315 किलोमीटर क्रॉस ड्रेनेज की, की जाएगी तथा 22 आबादियों को सड़क से जोड़ा जोड़ दिया जाएगा। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ग्रामीण सड़क योजना फ़ेज़ तीन के अंतर्गत 440 किलोमीटर लंबी 45 सड़कों का प्रस्ताव भारत सरकार को भेज दिया गया है। इन 45 सड़कों की कुल लागत पाँच सौ बावन करोड़ रुपए है। जून 2023 तक शेष बची डीपीआर भी भारत सरकार की को स्वीकृति हेतु प्रेषित कर दी जाएँगी। अध्यक्ष महोदय, वर्तमान में प्रदेश में कुल दो हज़ार पाँच सौ बानवे दो हज़ार पाँच सौ बानवे किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग हैं। इनमें से एक हज़ार दो सौ अठतीस किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय राजमार्ग लोक निर्माण विभाग के पास हैं। 2022-23 में पीरियोडिकल रख रखाव कार्यक्रम के अंतर्गत 110 किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय उच्च मार्गों पर काम किया जाएगा, जिसकी लागत लगभग 700 700 करोड़ रुपए होगी। 2022-23 में नाबार्ड के आरआईडीएफ के अंतर्गत पोषित 180 किलोमीटर लंबी सड़कें, 235 किलोमीटर क्रॉस ड्रेनेज, तीन सौ पचानवे किलोमीटर सड़कों को पक्का करने तथा 25 पुलों के निर्माण का लक्ष्य रखा गया है। 2022-23 में लगभग 60 किलोमीटर लंबी सड़कों पर चिन्हित ब्लैक स्पॉट को, को सुरक्षित किए जाने का लक्ष्य है, ताकि इन चिन्हित स्थानों पर दुर्घटनाओं को दुर्घटनाओं की संभावना को न्यूनतम किया जा सके। अध्यक्ष महोदय, लोक निर्माण विभाग की कार्यशैली में बदलते समय की आवश्यकताओं के अनुरूप बदलाव का समय आ गया है। 2022-23 में निम्नलिखित नीतिगत परिवर्तन प्रस्तावित है। मैं महत्वपूर्ण पर्यटक स्थलों को जोड़ने वाली सड़कों के पीरियडिकल रखरखाव की सीमा को पाँच एवं छह वर्ष से कम करके तीन वर्ष करने की घोषणा करता हूँ, ताकि अधिक से अधिक पर्यटक इन सड़कों का, सड़कों पर भ्रमण का आनंद ले सके। इस पर 350 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, ये बहुत इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि सड़कें जो पाँच साल की जो मेंटेनेंस का जो विषय आता है, उसमें यहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ और यहाँ के जो क्लाइमेट चेंजेस होते हैं, सर्दी में बर्फ पड़ती है, बरसात में भारी बारिश होती है, तो सड़कें बहुत ख़राब हो जाती हैं जल्दी। तो इसलिए इस पीरियड को घटा करके तीन वर्ष करने से समझता हूँ मैं कि अच्छी सड़कों की सुविधा सभी जो टूरिस्ट आते हैं और उसके साथ साथ में लोग भी जो जिन पर चलते हैं उनको उसका लाभ मिलेगा। अध्यक्ष महोदय, डिफेक्ट लाइबिलिटी पीरियड के बाद रख रखाव के बजट का कम से कम 20 प्रतिशत भाग सड़कों के गड्ढों को भरने के लिए उपयोग में लाया जाएगा। मैं घोषणा करता हूँ कि सड़कों की मरम्मत अथवा उन्नयन के सम, के समय जहाँ पर भी सड़कों को उखाड़ कर दोबारा से बिछाने की आवश्यकता हो को आधुनिकतम तकनीक से उखाड़ा जाएगा। उखाड़ी गई सामग्री को रिसाइकल करके उसे उपयोग में लाया जाएगा ताकि कम समय तथा कम लागत में यह कार्य किया जा सके।
सड़कों की उम्र व गुणवत्ता बढ़ाने के, बढ़ाने हेतु जियो सिंथेटिक मटेरियल टेक्निक का इस्तेमाल किया जाएगा। बर्फबारी के दौरान वाहनों को फिसलने और दुर्घटनाग्रस्त होने से रोकने के लिए एक नए <coughs> अधिक प्रभावी पदार्थ कैल्शियम क्लोराइड ब्राइन का इस्तेमाल किया जाएगा। हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश सड़क उन्नयन कार्यक्रम के अंतर्गत 25 करोड़ रुपए की लागत से सड़कों में क्रॉस ड्रेनेज और कलवर्ट्स का प्रावधान किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मैं तथ्यों पर, तथ्यों के आधार पर पिछली सरकार और हमारी वर्तमान सरकार के कार्यकाल में निर्मित सड़कों की तुलना करना चाहता हूं। हमारी सरकार के प्रथम चार साल में ही पिछली सरकार के पाँच वर्ष में, पाँच वर्षों में निर्मित जीप योग्य सड़कों, सड़कें 33 किलोमीटर अधिक हैं। मोटर योग्य सड़कें 660 किलोमीटर अधिक हैं। पक्की सड़कें पक्की सड़कें 1008 किलोमीटर अधिक हैं तथा 13 पुल अधिक हैं। अध्यक्ष महोदय, उपरोक्त क्रम को जारी रखते हुए 2022-23 में सड़कों एवं उनसे संबंधित सभी गतिविधियों के माध्यम से संक्षेप में निम्नलिखित लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। एक हजार साठ किलोमीटर लंबी वाहन योग्य सड़कों का निर्माण एक लक्ष्य ये रखा गया है। दो हजार पैंसठ किलोमीटर लंबाई की सड़कों का सड़कों सड़कों को पक्का करने का लक्ष्य है। नौ सौ नब्बे किलोमीटर लंबी सड़कों को क्रॉस ड्रेनेज, पचहत्तर पुलों का निर्माण, 20 पंचायतों, 80 गांवों तथा 22 आबादियों को सड़क से जोड़ने का लक्ष्य है। 2200 किलोमीटर लंबी सड़कों की पीरियोडिकल मेंटेनेंस। इन लक्ष्यों की पूर्ति से प्रदेश में वाहन योग्य सड़कों की लंबाई चालीस हजार किलोमीटर से अधिक तथा पक्की सड़कों की लंबाई चौंतीस हजार किलोमीटर हो जाएगी। इस नदी की धार से, अध्यक्ष महोदय, यहाँ पर मैं कहना चाहूंगा, इस नदी की धार से ठंडी हवा आती है, इस अंधेरे से एक सड़क उस भोर तक जाती है। मैं दोबारा पढ़ना चाहूंगा उसको। अध्यक्ष महोदय, इस नहीं, शायद समझ में पूरा नहीं आया होगा, पूरा सुन। इस नदी की धार से ठंडी हवा आती तो है, इस अंधेरे से एक सड़क उस भोर तक जाती तो है। अब पूरी बात आई। हम्म। अध्यक्ष महोदय, लोक निर्माण विभाग के लिए 2022-23 में चार हजार तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदय, मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना रोजगार सृजन की अब तक की सर्वाधिक लोकप्रिय योजना बनकर के उभरी है। इस योजना के अंतर्गत पाँच हजार अधिक, पाँच हजार से अधिक प्रकरण बैंकों द्वारा स्वीकृत किए जा चुके हैं तथा चार सौ सत्तावन करोड़ रुपए की के निवेश से दो हजार आठ सौ उद्यमों में लगभग आठ हजार युवाओं को रोजगार के अवसर मिले हैं। मैं यह भी घोषणा करता हूं कि इस योजना के अंतर्गत इस योजना के अंतर्गत महिलाओं को मिलने वाले अनुदान को बढ़ाकर 35 प्रतिशत तथा यानी कि सभी कैटेगरी की महिलाओं को, पहले ये व्यवस्था नहीं थी, पहले 30 प्रतिशत था और विडो के लिए ये 35 प्रतिशत था। तो अभी मैं यह भी घोषणा करता हूं कि इस योजना के अंतर्गत महिलाओं को मिलने वाले अनुदान को बढ़ाकर के 35 प्रतिशत तथा अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं दिव्यांगों को मिलने वाले अनुदान को बढ़ाकर के 30 प्रतिशत दिया जाएगा। योजना के अंतर्गत लाभार्थियों को तुरंत भूमि उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से पायलट आधार पर जिला कांगड़ा में मुख्यमंत्री स्वावलंबन पार्क स्थापित किया जाएगा, जिसमें 250 वर्ग मीटर तक के प्लाट व शेड विकसित किए जाएंगे। अध्यक्ष महोदय, औद्योगिक निवेश नीति 2019 औद्योगिक विकास के लिए विशेषकर सूक्ष्म, लघु व मध्यम उद्यमों के लिए अनुकूल साबित हो रही है। मैं सहर्ष घोषणा करता हूं कि यह नीति दिसंबर 2022 के स्थान पर दिसंबर 2025 तक जारी रहेगी। मेडिकल डिवाइस पार्क की घोषणा केंद्र सरकार द्वारा प्रदेश के पक्ष में की जा चुकी है। नालागढ़ स्थित इस पार्क को विकसित करने के लिए 2022-23 में कार्य आरंभ कर दिया जाएगा। इस का, इस पार्क के विकसित हो जाने से विदेशों विदेशों पर निर्भरता कम हो जाएगी। प्रदेश में पाँच हजार करोड़ रुपए का निवेश होगा, जिससे दस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा। इस पार्क के इस पार्क के विकास पर सरकार द्वारा 332 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। प्रदेश में रेशम उत्पादन की गतिविधियों से जुड़े लगभग 12,000 किसान परिवारों की आय में वृद्धि के लिए सेंट्रल सिल्क बोर्ड के माध्यम से चलाई जा रही योजनाओं का क्रियान्वयन कार्यान्वयन कन्वर्जेंस के माध्यम से सुनिश्चित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार द्वारा परिवहन क्षेत्र के की सभी सभी कर व्यवस्थाओं के सफल सरलीकरण के पश्चात 2022-23 में इन करों का पड़ोसी राज्यों के अनुरूप युक्तिकरण किया जाएगा। सड़कों पर वाहन एवं यात्री सुरक्षा की दृष्टि से दुर्घटनाओं में कमी लाने के उद्देश्य से प्रत्येक आरटीओ को alcohol sensor, speed rider, crash crash investigation lab तथा ई चालान व्यवस्था से सुसज्जित इंटरसेप्टर इलेक्ट्रिक वाहन उपलब्ध करवाए जाएँगे। इन वाहनों में उपस्थित अधिकारियों की सुविधा के लिए बॉडी वॉर्न कैमरा भी उपलब्ध होंगे। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार द्वारा ई ई परिवहन व्यवस्था के माध्यम से परिवहन क्षेत्र में लर्नर लाइसेंस को छोड़कर लगभग हर सेवा ऑनलाइन उपलब्ध करवाई करवाई जा रही है। 2022-23 में इस सुविधा को भी ई परिवहन व्यवस्था में सम्मिलित कर दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, ग्रामीण क्षेत्रों में बनी सड़कों की पासिंग के लिए निर्धारित मापदंडों की समीक्षा समीक्षा की जाएगी तथा छोटे चार पहिए वाहनों तथा छोटी बसों के लिए रोड पासिंग हेतु अलग से दिशा निर्देश जारी किए जाएँगे। वर्तमान में एंबुलेंस के पंजीकरण के लिए कोई दिशा निर्देश नहीं है। संबंधित प्रावधानों में आवश्यक संशोधन किए जाएँगे जिससे एंबुलेंस का भी पंजीकरण हो सके तथा मापदंडों के आधार पर उनका भी जो पीरियोडिक रख रखाव किया जा सके। अध्यक्ष महोदय, एचआरटीसी के बेड़े में अप्रैल माह तक दो दो सौ बीस बसें, नई बसें सम्मिलित हो जाएँगी। 2022-23 में 200 बसें क्रय की जाएँगी, जिनमें से 50 छोटी इलेक्ट्रिक बसें स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत खरीदी जाएँगी। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, मुश्किलें कितनी भी हों, अध्यक्ष महोदय, मुश्किलें कितनी भी हो हम सामने हमारे, मुश्किलें कितनी भी हो सामने हमारे, हिम्मत हो तो रास्ता ज़रूर निकलता है। जो खुद पे यकीन कर के आगे बढ़ते हैं, उनके साथ ही यह जमाना चलता है। अध्यक्ष महोदय 2021-22 में सात बस अड्डों का निर्माण पूरा करने के के पश्चात 2022-23 में आठ और बस अड्डों को क्रमशः ठियोग, भंजराड़ू, बरछवाड़, हरिपुर, देहरा, थुनाग, बंगाणा, नदौन तथा जहली का निर्माण कार्य पूरा कर पूरा कर लिया जाएगा। मैंने पिछले बजट अभिभाषण में मान, माननीय सदन को सूचित किया था कि नीति आयोग ने इलेक्ट्रिक वाहन नीति बनाने के लिए प्रदेश सरकार को लाइट हाउस स्टेट के रूप में चयनित किया है। मुझे यह बताते हुए प्रसन्नता हो रही है कि प्रदेश सरकार द्वारा इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी 2021 को मंजूर को, को प्रदेश सरकार द्वारा इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी 2021 को मंजूरी दे दी गई है। हमारी सरकार भारत सरकार के सहयोग से electric vehicle and component manufacturing park स्थापित करेगी। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार के प्रयासों से राज्य में पोर्टल अधोसंरचना के विकास एवं पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एशियाई विकास बैंक की सहायता से दो हजार पचानवे करोड़ रुपए की नई परियोजना स्वीकृत करवाई है। यह परियोजना क्रमशः एक हजार करोड़ रुपए के लगभग रुपए तथा लगभग एक हजार पचानवे करोड़ रुपए के दो चरणों में कार्यान्वित की जाएगी। इन दोनों चरणों के अंतर्गत इन दोनों चरणों के अंतर्गत शहरों का सौंदर्यीकरण, धरोहर भवनों का संरक्षण एवं संवर्धन, हेलीपोर्ट का निर्माण, eco tourism, water sports, wellness centre, Buddhist circuit, पर्यटन अधोसंरचना, युवाओं का प्रशिक्षण इत्यादि शामिल सम्मिलित है। आगामी वित्त वर्ष में विस्तृत परियोजना रिपोर्ट तैयार करके इनकी निविदाएँ आमंत्रित की जाएँगी। इनमें प्रमुख तौर पर कन्वेंशन सेंटर धर्मशाला, पालमपुर का सौंदर्यकरण, शिवधाम चरण दो, बाबा बालकनाथ मंदिर <coughs> का सौंदर्यकरण, वेलनेस सेंटर जटिंगरी, कल्पा, रेणुका जी इत्यादि परियोजनाएँ शामिल हैं। अध्यक्ष महोदय, गत चार वर्षों में हमारी सरकार ने पर्यटन क्षेत्र में बहुत से नए प्रयास किए हैं। मैं 2022-23 में निम्न कार्य को पूरा कर, पूरा करना प्रस्तावित करता हूं। क्यारी घाट में convention centre, town hall Shimla में light and sound show, food and craft institute Dharamshala का इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट के स्तर पर उन्नयन। अध्यक्ष महोदय, 2022-23 में नई राहें नई मंजिलें योजना के अंतर्गत 50 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। इस योजना के अंतर्गत मंडी में शिवधाम, लारजी तथा तत्तापानी में वाटर स्पोर्ट्स, बीड व्हीलिंग में पैराग्लाइडिंग, चांशल को विकसित करना सम्मिलित है। अध्यक्ष महोदय, राज्य में अधिक से अधिक घरेलू और विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के उद्देश्य से निजी क्षेत्र की भागीदारी से कुछ नए प्रयास किए जाएँगे, जिनमें से निम्न प्रमुख है। नए पर्यटन गंतव्यों पर जाने के लिए कारवां पर्यटन को प्रोत्साहन, पारंपरिक कठपुतली शैली को वास्तुकला वाले स्थानों को स्थानों को विभिन्न पर्यटन पर्यटन सर्किटों में से जोड़ना, कांगड़ा जिले में आर्ट गैलरी को पर्यटन सर्किट से जोड़ना, ऐतिहासिक विरासत की विरासत को प्रसारित एवं प्रचारित करने के उद्देश्य करने के, के लिए प्रदेश के ऐतिहासिक किलों को पर्यटकों के आकर्षण के रूप में विकसित करना, माउंटेन बाइकिंग ट्रैक शुरू करना। अध्यक्ष महोदय, 2022-23 के दौरान पर्यटन क्षेत्र से जुड़े उद्यमियों के लिए इंटरेस्ट सबवेंशन योजना जारी रखी जाएगी। यहाँ मैं अध्यक्ष महोदय ये कहना चाहूँगा, सबकी तकदीर बदलनी है, सबकी तकदीर बदलनी है, राह दिखानी है मुझे, हाथों की लकीरों तक नहीं, उनसे आगे जाना है मुझे।
अध्यक्ष महोदय, सतत विकास लक्ष्य के अंतर्गत 2030 तथा तक राज्य के 30 प्रतिशत क्षेत्र को वन आवरण अधीन लाया जाना है। इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए 2022-23 में 15,000 हेक्टेयर भूमि का पर पौधारोपण किया जाएगा। इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए फूलों और हिमालयन वनस्पतियों पर आधारित 20 नेचर नेचर ट्रेल विकसित किए जाएँगे। जंगलों में भूमि कटाव रोकने और नमी को बढ़ाने हेतु 25 करोड़ रुपए की लागत से 125 स्थानों पर बाँध निर्माण किया जा रहा है। 2022-23 में जलाशयों के आसपास के क्षेत्रों को इको टूरिज्म की दृष्टि से विकसित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, चीड़ के जंगलों में स्थानीय समुदाय को बहुत सीमित आर्थिक लाभ प्राप्त होता है। समुदाय के सहयोग से 2022-23 में 50 हेक्टेयर क्षेत्र में चीड़ के पेड़ों के स्थान पर चौड़ी पत्ती वाले पौधे रोपित किए जाएँगे, जिस इससे पशुओं के लिए चारा मिलेगा। जंगलों में लगने वाली आग को की, की घटनाएँ कम होंगी तथा भूमि कटाव रोकने में भी सहायता मिलेगी। अध्यक्ष महोदय, वन विभाग द्वारा कार्यान्वित की जा रही तीन बाह्य सहायता प्राप्त योजनाओं के अंतर्गत निम्न कार्य किए जाएँगे। छह जिलों क्रमशः बिलासपुर, किन्नौर, कुल्लू, लाहौल स्पीति, मंडी तथा शिमला के 260 ग्राम पंचायत वार्डों में 50 करोड़ की लागत से आजीविका सृजन तथा अन्य विकास गतिविधियाँ की जाएँगी। 100 करोड़ रुपए की लागत से 428 ग्राम पंचायतों में जल संरक्षण एवं प्रबंधन परियोजना चलाई जाएँगी। कांगड़ा और चंबा जिला में 40 करोड़ की लागत से 150 वाटर रिचार्ज जोन्स का स्प्रिंग शेड अप्रोच के अंतर्गत उपचार तथा कट रूट स्टॉक सीआरएस विधि के माध्यम से 500 हेक्टेयर क्षेत्र में लेंटाना उन्मूलन कार्य किया जाएगा और उस भूमि पर उपयोगी प्रजातियाँ, प्रजातियों का रोपण किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, 2022-23 में विभिन्न कार्यक्रमों के तहत लगभग तिरसठ लाख मानव दिवस सृजित किए जाएँगे, जिस पर 200 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। इसके लिए वृक्षारोपण, भू संरक्षण, जल भंडारण, पर्यावरण पर्यटन जैसे कार्य किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने पिछले वर्ष नवंबर में ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन कॉप 26 में अपने संबोधन में जलवायु परिवर्तन की चुनौती से निपटने के लिए पाँच अमृत तत्व प्रस्तुत किए हैं, जिनमें से गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता 500 गीगावाट तक पहुँचने व अक्षय ऊर्जा से 50 प्रतिशत ऊर्जा आवश्यकताओं को वर्ष 2030 तक पूरा करने के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भारत की प्रतिबद्धता को रेखांकित किया है। इस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए प्रदेश रखते हुए सरकार ने, सरकार का यह प्रयास रहेगा कि प्रदेश की शत प्रतिशत ऊर्जा आवश्यकताओं को अक्षय ऊर्जा एवं ग्रीन ऊर्जा से पूर्ण किया जाए। इससे एक और हिमाचल प्रदेश, एक और हिमाचल प्रदेश देश का पहला पूर्ण, पूर्णतः ग्रीन स्टेट बन जाएगा। वहीं दूसरी ओर दूसरी ओर इस प्रमाणन से राज्य में निर्मित उत्पादों को देश और विदेश के बाजारों में बेहतर मूल्य प्राप्त करने में सफलता मिलेगी। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार का प्रयास रहेगा कि शीघ्र ही इस लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, शिमला सोलन राष्ट्रीय उच्च मार्ग के लिए एक ग्रीन ई मोबिलिटी कार्यक्रम का एक प्रस्ताव बाह्य द्विपक्षीय सहयोग के अंतर्गत तैयार किया जाएगा। इसके अंतर्गत परिवहन संचालन व्यवस्था, चार्जिंग स्टेशन नेटवर्क तथा ई बैटरियाँ के रिप्लेसमेंट का प्रावधान किया जाएगा। प्लास्टिक कचरे के बढ़ते दबाव को देखते हुए प्रदेश में प्लास्टिक कचरे की वैल्यू चेन के प्रभावी प्रबंधन हेतु extended producer responsibility help desk स्थापित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मैं माननीय सदन को बताना चाहूँगा कि 2022-23 में जर्मनी सरकार की संस्था जीआईजेड के सहयोग से वर्षा जल संग्रहण नीति बनाई जाएगी तथा 1000 गरीब किसानों के लिए इस नीति पर आधारित डेमोन्स्ट्रेशन मॉडल स्थापित किए जाएँगे। 2022-23 में ज्योग्राफिकल इंडिकेशन एक्ट 1999 के अंतर्गत राज्य के उत्पादों जैसे लाल चावल, किन्नौरी सेब, मंडी की सेपू बड़ी, हिमाचली टोपी, सिरमौरी लोहिया, हिमाचली धाम, थाची मंडी जिला में धातु शिल्प, हिमाचली वाद्य यंत्र तथा किन्नौरी आभूषण के पंजीकरण की प्रक्रिया आरंभ की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, राज्य में इंटीग्रेटेड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट से संबंधित प्रस्तावों को ऑनलाइन स्वीकृति देने तथा आवेदनों की ऑनलाइन मॉनिटरिंग के लिए एक आधुनिक पोर्टल की स्थापना की जाएगी। राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक का एक एक नया क्षेत्रीय कार्यालय मंडी तथा ऊना में स्थापित किया जाएगा ताकि बोर्ड प्रभावी ढंग से कार्य कर सके। शिमला और पांवटा साहिब स्थित राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की प्रयोगशाला में निरीक्षण एवं परीक्षण की उच्च गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए करने के लिए इनकी संबद्धता National Accreditation Board of Testing and Calibration Laboratories के साथ सुनिश्चित की जाएगी। 2022-23 में प्रदेश में स्थित नदियों तथा उनकी सहायक नदियों पर 14 नए निगरानी केंद्रों की स्थापना की जाएगी, जो नदियों के जल की गुणवत्ता पर निगरानी रखेगी। अध्यक्ष महोदय, मैं ऑस्ट्रेलिया के प्रसिद्ध पर्यावरणविद रॉबर्ट जेम्स ब्राउन के कथन, जिसमें उन्होंने ग्रीन ग्रोथ के महत्व को बतलाया है, का वर्णन करना चाहूँगा, जो चिंता का, चिंता और चिंतन का विषय है। भविष्य या तो हरा होगा या तो नहीं होगा, ये उन्होंने कहा है। अध्यक्ष महोदय, स्वास्थ्य, वन संरक्षण, भू सर्वेक्षण, कृषि, बागवानी, आपदा प्रबंधन, खनन इत्यादि क्षेत्रों में ड्रोन के उपयोग की असीमित संभावना है। अतः मैं चार स्तंभों, क्रमशः सक्षम शासन, ड्रोन मेले और महोत्सव सक्षम नीतिगत ढांचा और ड्रोन फ्लाइंग ट्रेनिंग स्कूल पर आधारित एक नई governance and reforms using drone Garud, जिसका नाम हमने छोटे में इसमें किया, गरुड़ योजना आरंभ करने की भी घोषणा करता हूँ। अध्यक्ष महोदय, 2022-23 में ड्रोन प्रशिक्षण के लिए हिमाचल प्रदेश में चार फ्लाइंग स्कूल स्थापित किए जाएँगे। सरकारी विभागों के साथ साथ राज्य के युवा भी ड्रोन संबंधित प्रशिक्षण पाकर रोजगार के अवसर का लाभ उठा सकेंगे। 2022-23 में गवर्नेंस को और प्रभावी बनाने के लिए निम्न कदम उठाए जाएँगे। हमीरपुर जिला में पायलट आधार पर आरंभ किए गए स्वामित्व कार्यक्रम के अंतर्गत पूरे जिले का सर्वेक्षण समाप्त कर दिया जाए, किया जाएगा तथा सभी आबादी देह क्षेत्रों में पात्र लाभार्थियों को भू स्वामित्व सुनिश्चित किया जाएगा। ई डिस्ट्रिक्ट के माध्यम से उपलब्ध की जा रही सेवाओं की संख्या को मौजूदा छियानवे से बढ़ाकर के 150 किया जाएगा। प्रदेश के छात्रों की सुविधा के लिए एक डिजिटल लाइब्रेरी स्थापित की जाएगी, जिसमें विभिन्न प्रतिस्पर्धात्मक परीक्षाओं की तैयारी के लिए स्टडी मटेरियल ऑनलाइन उपलब्ध करवाया जाएगा। सरकारी योजनाओं में पिलफरेज रोकने के लिए वाउचर आधारित ई रूपी प्रणाली का प्रयोग किया जाएगा। ट्रैकर्स को बहुत को बेहतर सुविधाएँ प्रदान करने और उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ट्रैकर इंफॉर्मेशन पोर्टल विकसित किया जाएगा। दस पर्यटन और स्वास्थ्य संबंधी सार्वजनिक स्थलों में वाईफाई हॉटस्पॉट स्थापित किए जाएँगे। लिटिगेशन मॉनिटरिंग सिस्टम को हिमाचल प्रदेश में उच्च न्यायालय के पोर्टल के साथ एकीकृत किया जाएगा ताकि सभी कोर्ट केसेस की अद्यतन स्थिति का को जो को जो है उसमें लिटिगेशन मॉनिटरिंग सिस्टम पोर्टल के माध्यम से देखा जा सके।
सरकारी योजनाओं के संचालन के लिए फैमिली रजिस्टर डेटाबेस को अपडेट किया जाएगा। राहत कोष से प्रदेश के असहाय एवं जरूरतमंद लोगों को आर्थिक सहायता देने हेतु एक वेबसाइट और मोबाइल एप्लीकेशन के माध्यम से राहत वितरण की वर्तमान प्रक्रिया को स्वचालित किया जाएगा। मैं मैं सरकारी योजनाओं के बढ़ते डिजिटलीकरण को की मांग को पूरा करने के लिए वर्तमान डेटा सेंटर को अपग्रेड करने की भी घोषणा करता हूँ। इस पर <clears throat> लगभग 38 करोड़ रुपए खर्च होंगे। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, उनका यही दावा है कि सूरज उनका, उन्हीं का है। उनका यही दावा है कि सूरज उन्हीं का है। मेरी यह जिद है कि सबको एक ही धूप मिले। अध्यक्ष महोदय हम्म अध्यक्ष महोदय, national generic document registration system प्रदेश के सभी जिलों में क्रियान्वित किया जा रहा है। केंद्रीय बजट 2022-23 में घोषित online national one one nation one registration के अनुरूप इस प्रणाली को राजकोष एवं भू लेखों के साथ इंटीग्रेट करके इसे और प्रभावी और सुदृढ़ बनाया जाएगा। Geological survey of India GSI की मद, की मदद से किन्नौर जिला में भूस्खलन पूर्व चेतावनी प्रणाली शुरू की जाएगी। तदुपरांत अन्य संवेदनशील जिलों में भी यह प्रणाली चरणबद्ध तरीके से शुरू की जाएगी, जिसके लिए विस्तृत योजना रिपोर्ट बनाकर वित्त पोषण हेतु नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को प्रेषित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, भारत सरकार की आपदा मित्र योजना के अंतर्गत 1500 समुदाय सामुदायिक स्वयंसेवकों को प्रशिक्ष प्रशिक्षित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, एक कोविड 19 के कारणों कोविड 19 के कारण देश एवं प्रदेश की अर्थव्यवस्था पर काफी बुरा असर पड़ा है। इसके फलस्वरूप प्रदेश के कर राजस्व पर भी विपरीत प्रभाव पड़ा है। प्रदेश सरकार के प्रयत्नों एवं लॉकडाउन के खुलने के उपरांत कर राजस्व में भी आशा आशानुरूप बढ़ोतरी हो रही है, जो कि हर्ष का विषय है। 2022-23 में नौ हजार दो सौ बासी करोड़ रुपए कर राजस्व के रूप में प्राप्त होने की संभावना है। 2022-23 में राजस्व में 2021-22 के अनुमानों की अपेक्षा 15 प्रतिशत वृद्धि अनुमानित है, जो कि प्रदेश को प्रगति के पथ पर अग्रसर होने में मददगार सिद्ध होगी।
अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में नशे के दुष्प्रभावों और नशीले पदार्थों के दुरुपयोग की रोकथाम हेतु प्रवर्तन एनफोर्समेंट को सुदृढ़ करने के लिए आबकारी विभाग को आवश्यक बल उपलब्ध करवाया जाएगा। हिमाचल प्रदेश एकीकृत नशा निवारण एवं ड्रग्स नीति के प्रभावी कार्यान्वयन तथा नशा निवारण से संबंधित गतिविधियों के लिए विभिन्न विभागों, बोर्डों, निगमों एवं संस्थाओं के समन्वय के लिए आबकारी विभाग में एक नशा निवारण प्रकोष्ठ स्थापित किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार द्वारा घोषित टैक्स हाट की की सफलता और लोकप्रियता के दृष्टिगत मैं घोषणा करता हूँ कि जीएसटी एकत्रीकरण व्यवस्था को और सरल और सुदृढ़ बनाने के लिए एक जीएसटी प्रशिक्षण प्रकोष्ठ स्थापित किया जाएगा। इसके माध्यम से विभागीय अधिकारियों और कर्मचारियों को आवश्यकता, आवश्यक प्रशिक्षण दिया जाएगा। कर एवं आबकारी विभागों, विभाग कर एवं आबकारी विभाग में करदाताओं की सुविधा हेतु IT पर आधारित एक समर्पित व्यवस्था का प्रावधान किया जाएगा। इससे करदाताओं तथा व्यापारी वर्ग के लिए जीएसटी अनुपालना और सुविधाजनक और, और सुविधाजनक हो जाएगी। हाल ही में हुए अवैध शराब जैसे प्रकरण की पुनरावृत्ति को भविष्य में रोकने के लिए शराब की प्रमाणिकता जाँच हेतु एक मोबाइल ऐप आरंभ करने की घोषणा करता हूँ। इस मोबाइल ऐप के माध्यम से बोतल पर लगे होलोग्राम को स्कैन करके करने से ही शराब के वैध स्रोत का पता चल जाएगा, चल सकेगा। अध्यक्ष महोदय, गौवंश सेवा के कार्य के लिए शराब की प्रत्येक बोतल पर एक रुपये अतिरिक्त सेस लगाया जाएगा। ये भी मैं घोषणा करता हूँ कि एक रुपये और ज़्यादा जो है उसमें इकट्ठा करके हम गौवंश की संरक्षण के लिए काम करेंगे। अध्यक्ष महोदय, कोरोना काल के अनुभवों से सीख लेते हुए हमारी सरकार ने ऑनलाइन रोजगार मेले आयोजन करेगी, आयोजित करेगी। 2022 में 9 रोजगार मेलों व 120 कैंपस साक्षात्कार आयोजित किए जाएँगे। इसके साथ रोजगार कार्यालयों में रजिस्ट्रेशन की पूरी प्रक्रिया को डिजिटाइजेशन की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, मैं अपराध का पता लगाने और इसकी रोकथाम के उद्देश्य से प्रत्येक जिला मुख्यालय में command and control centre triple C की स्थापना की घोषणा करता हूँ। इन केंद्रों की सहायता से सीसीटीवी तथा इंटीग्रेटेड ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम के माध्यम से प्रभावी निगरानी की जा, जाएगी। जो केंद्र अवैध खनन, शराब की तस्करी, मादक पदार्थ, पदार्थों की तस्करी, सीमावर्ती क्षेत्रों पर रोक लगाने में सक्षम होंगे। इसके लिए सात करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, साइबर साइबर अपराध से निपटने के लिए पुलिस मुख्यालय शिमला में केवल एकमात्र पुलिस स्टेशन है। मैं घोषणा करता हूँ कि धर्मशाला और मंडी में रेंज स्तर पर भी दो और साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोले जाएँगे।
अध्यक्ष महोदय, पिछले वर्ष प्रदेश सरकार ने आपातकाल के दौरान मिसा, डीआईआर, सीआरपीसी के अधीन राजनीतिक व सामाजिक कारणों से कारावास व पुलिस स्टेशनों में निरुद्ध रहे व्यक्तियों के लिए हिमाचल प्रदेश लोकतंत्र प्रहरी सम्मान राशि योजना आरंभ की है। इसके अंतर्गत एक से पंद्रह दिन तक कारावास व पुलिस स्टेशनों में निरुद्ध रहे व्यक्तियों को आठ हजार रुपये, आठ हजार व पंद्रह हजार रुपये से अधिक, पंद्रह दिनों से अधिक समय तक निरुद्ध रहे व्यक्तियों को बारह हजार रुपये प्रति माह दर से सम्मान राशि प्रदान की जा रही है। इस राशि को बढ़ाकर मैं क्रमशः बारह हजार, आठ हजार बड़ी राशि जो है उसको बारह हजार करने की घोषणा करता हूं तथा जो बारह हजार रुपये मिलती थी उसको उसको और बढ़ा करके जो है बीस हजार रुपये करने की घोषणा करता हूं। उसमें भारद्वाज जी भी लाभान्वित होंगे। अच्छा। अध्यक्ष महोदय, नो तो अध्यक्ष महोदय, पुलिस आवास, पुलिस चौकियों, पुलिस थाने और और पुलिस प्रतिष्ठानों जैसे पुलिस प्रशिक्षणों प्रशिक्षण और राज्य आपदा रिस्पांस बल प्रतिष्ठानों में ढांचागत विकास और पूंजीगत कार्यों तथा आवश्यकता उपकरणों को उपलब्ध करवाने में गति दी जाएगी। इस पर 50 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। प्रदेश के दुर्गम दुर्गम क्षेत्रों में आग जैसी घटनाओं की स्थिति में तुरंत राहत प्रदान करने के उद्देश्य से मैं 2022-23 में चार नए अग्निशमन केंद्र खोलने और पांच अग्निशमन पोस्टों की को अग्निशमन उपकेंद्र के रूप में उन्नत करने की घोषणा करता हूं। मैं गृह रक्षकों के लिए जिला और प्रदेश से बाहर जाने पर दैनिक भत्ता देने की भी घोषणा करता हूं। साथ ही गृह रक्षा विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों को रैंक अलाउंस भी बढ़ाया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, भारत वर्ष स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष पूरे होने पर आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। हमने प्रदेश के विशिष्ट पहचान वाले पचहत्तर गांवों का चयन किया है। इन गांवों को देश के सांस्कृतिक मानचित्र पर लाने के लिए एक बड़ी कार्य योजना लागू की जाएगी। इससे इन गांवों और हिमाचल प्रदेश की समृद्ध विरासत पर्यटन की दृष्टि से भी देश और दुनिया के सामने आ सकेगी। इन गांवों की संस्कृति, ऐतिहासिक ऐतिहासिक और प्राकृतिक विशेषता को दर्शाने वाले लघु वृत्तचित्रों, पुस्तकों और अन्य प्रचार सामग्री का प्रकाशन किया जाएगा। सरकार ने 2021 में सांस्कृतिक नीति नीति की घोषणा की थी। इस नीति की घोषित लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रारंभ में दो करोड़ रुपए की, दो करोड़ रुपए की राशि से संस्कृति, सांस्कृतिक कोष गठित करने की भी घोषणा करता हूँ। स्वर कोकिला स्वर्गीय लता मंगेशकर जी को श्रद्धांजलि के रूप में मैं घोषणा करता हूँ कि प्रदेश में एक एक लता मंगेशकर संगीत महाविद्यालय की स्थापना की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, स्वर कोकिला भारत भारत रत्न लता मंगेशकर जी की पावन समिति में प्रदेश सरकार हिमाचल, हिमाचली लोक संगीत को बढ़ावा देने के लिए लता मंगेशकर स्मृति राज्य सम्मान प्रारंभ करेगी, जो कि प्रतिवर्ष लोक गायन के क्षेत्र में श्रेष्ठ योगदान के लिए प्रदान किया जाएगा। ये हिमाचल प्रदेश के कलाकारों के लिए हम समर्पित करेंगे। अध्यक्ष महोदय, शिमला के बैंटनी कैसल के जीर्णोद्धार का कार्य अंतिम चरण में है। इसे शीघ्र ही शिमला शहर के ऐतिहासिक कला एवं संस्कृति को प्रदर्शित करते हुए विशिष्ट पर्यटन स्थल के रूप में जनता को समर्पित किया जाएगा। बिलासपुर में गोविंद सागर के निर्माण के समय मंदिर पानी में समा गए थे, को पुनः स्थापित करने के लिए विस्तृत परियोजना तैयार की गई है। एक हजार चार सौ करोड़ रुपए की इस परियोजना का प्रस्ताव अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं को भेजा जाएगा। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूंगा, जब तक संस्कृति है तब तक आस है, बिना संस्कृति के मानव का विनाश है। अध्यक्ष महोदय, बहुउद्देशीय सांस्कृतिक केंद्र कुल्लू कुल्लू का निर्माण लगभग 20 करोड़ की लागत से पूरा कर लिया गया है। ऊना के सांस्कृतिक केंद्र का लोकार्पण भी कर दिया गया है। बिलासपुर, मंडी और सो, सोलन में इन केंद्रों का निर्माण कार्य अंतिम चरण पे है। और मैं ये भी कहना चाहूँगा कि मंडी का मैं अभी दो दिन पहले उसका उद्घाटन करके आ गया हूँ, वो भी समर्पित कर दिया है। ये सभी 2022-23 में पूरे कर लिए जाएंगे, जिन पर लगभग 22 करोड़ रुपए व्यय किए जाएंगे। चंबा व नाहन में बन रहे केंद्रों के निर्माण कार्य को भी गति दी जाएगी। प्रदेश सरकार द्वारा भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से 100 करोड़ रुपए की लागत से स्पीति के तावों में भारतीय बौद्ध दर्शन संस्थान की स्थापना की जाएगी। इसके लिए सात दशमलव आठ सात हेक्टेयर भूमि हस्तांतरित कर दी गई है। 2022-23 में इसका निर्माण कार्य आरंभ कर दिया जाएगा।
अध्यक्ष महोदय, मैं प्रदेश में खेलों को बढ़ावा देने हेतु राज्य खेल संस्थान की स्थापना करने की संभावनाओं को तलाशने के लिए एक राज्य स्तरीय समिति के गठन की गठन की मैं घोषणा करता हूँ। प्रदेश में त्रिस्तरीय खेल महाकुंभ का आयोजन सांसदों और विधायकों की सक्रिय भागीदारी से सुनिश्चित किया जाएगा, जिसमें cricket, kabaddi, athletics, volleyball, basketball, कुश्ती खेल स्पर्धाओं का आयोजन किया जाएगा, जो जमीनी स्तर पर खेल प्रतिभा, प्रतिभाओं की पहचान में सहायक सिद्ध होगा। अध्यक्ष महोदय, मैं 2022-23 में निम्नलिखित इंडोर तथा इंडोर खेल परिसरों को लोकार्पण करने की घोषणा करता हूँ। नूरपुर में प्री फैब्रिकेटेड बहुउद्देशीय हॉल, जंजैहली में इंडोर स्टेडियम, सरकारी महाविद्यालय बंगाणा में बहुउद्देशीय हॉल, माजरा सिरमौर में hockey astroturf building field, Saraswati Nagar Saraswati Nagar में आठ लेन 400 मीटर सिंथेटिक ट्रैक, 10 करोड़ की 10 करोड़ रुपए की लागत से टांडा टांडा खोली जिला कांगड़ा में प्रस्तावित इंडोर स्टेडियम का निर्माण कार्य शुरू किया जाएगा। इन सभी कार्यों को पूर्ण करने के लिए 20 करोड़ रुपए की व्यय 20 करोड़ रुपए व्यय किए जाएँगे। सरकार स्वैच्छिक युवाओं और विशेष रूप से युवाओं के के क्षमता निर्माण को और मजबूत करेगी। सर्वश्रेष्ठ तीन युवा मंडलों को वार्षिक तौर पर सर्वश्रेष्ठ युवा मंडल, युवक मंडल घोषित कर पुरस्कार, पुरस्कृत किया जाएगा, जिसमें प्रथम स्थान पाने वाले को इक्यावन हजार रुपये, द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाले को इकतीस हजार और तृतीय स्थान पर को इकतीस हजार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। अध्यक्ष महोदय, विभिन्न स्तरों पर आयोजित होने वाले खेलकूद प्रतियोगिताओं तथा प्रशिक्षण शिविरों में युवा प्रतियोगिताओं को मिलने वाली डाइट मनी को मैं प्रदेश के अंदर 120 रुपए से बढ़ाकर के 240 रुपए प्रतिदिन तथा प्रदेश के बाहर प्रदेश के बाहर 200 रुपए से बढ़ाकर के 400 रुपए प्रतिदिन करने की सहर्ष घोषणा करता हूं। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश में जनजातीय वर्ग की एक बहुत बड़ी संख्या है जनजातीय क्षेत्र में, जो जनजातीय क्षेत्र में रह रही है। मैं घोषणा करता हूं कि प्रदेश के जनजातीय क्षेत्रों से बाहर रह रहे जनजातीय वर्ग के कल्याण के लिए उचित कार्य योजना तैयार की जाएगी। भारत सरकार द्वारा 2022-23 में में देश के उत्तरी सीमा के साथ लगते क्षेत्र के सर्वांगीण विकास के लिए वाइब्रेंट विलेज विलेजेस प्रोग्राम घोषित किया गया है। 2022-23 में प्रदेश के सभी सीमावर्ती क्षेत्रों के विकास के लिए उचित कार्य, कार्य योजना तैयार करके इस योजना के अंतर्गत भारत सरकार की स्वीकृति के लिए प्रेषित किया किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, लैंडलॉक पहाड़ी राज्य होने की वजह से हिमाचल प्रदेश में सड़क के अलावा यातायात बहुत सीमित विकल्प उपलब्ध हैं। हमारी सरकार ने भारत सरकार के सहयोग से विगत वर्षों में इस परिदृश्य को परिवर्तित करने का सशक्त प्रयास किया है। मैं इस इस सदन के माध्यम से भारत सरकार का दिल की गहराइयों से धन्यवाद करना चाहूँगा कि 2022-23 के बजट में प्रदेश में निर्माणाधीन तीन रेल लाइनों क्रमशः भानुपल्ली, बिलासपुर, बैरी के लिए एक हजार आठ सौ अठासठ करोड़ रुपए, नंगल तलवाड़ा तलवाड़ा रेल लाइन के लिए 335 करोड़ रुपए तथा बद्दी चंडीगढ़ रेल लाइन के लिए 450 करोड़ रुपए का बजटीय प्रावधान किया है। इन प्रावधानों के माध्यम से इन रेल लाइनों के कार्यान्वयन को गति मिलेगी। हमारी सरकार राज्य अंशदान के लिए प्रतिबद्ध है। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार के प्रयासों के फलस्वरूप पांवटा साहिब जगाधरी रेल लाइन का सर्वेक्षण पूरा कर रेल रेल मंत्रालय द्वारा डीपीआर तैयार की जाएगी। इसके साथ ही भारत सरकार व प्रदेश सरकार द्वारा ऊना हमीरपुर नई रेल लाइन के निर्माण की लागत के अंशदान पर भी सहमति बनाई जाएगी। अध्यक्ष महोदय, केंद्रीय सरकार के 2022-23 के बजट में घोषित पर्वतमाला राष्ट्रीय रज्जु मार्ग विकास कार्यक्रम योजना प्रदेश के लिए हितकारी सिद्ध हुई है। योजना के अंतर्गत रोपवेज को निजी भागीदारी से सड़क मार्गों के विकल्प के रूप में स्वीकार किया गया है, जिससे कि पर्यटन तथा दैनिक आवाजाही में सुविधा होगी। हमारी सरकार द्वारा प्रदेश में चार रज्जु मार्ग के निर्माण हेतु भारत सरकार के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किए जाएँगे। इस नई योजना के लिए मैं भारत सरकार का आभारी हूँ। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार के प्रयासों के परिणाम स्वरूप नाबार्ड तथा भारत सरकार ने प्रदेश में रज्जु मार्ग के नाबार्ड के आरआईडीएफ के माध्यम से ऋण लेने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। इस ऋण के माध्यम से प्रदेश में रज्जु मार्ग बनाने के लिए एक व्यापक योजना बनाई जाएगी। निर्माणाधीन बगलामुखी रज्जु मार्ग का 2022-23 में लोकार्पण कर दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार ने निरंतर प्रयासों के कारण ही संभव हमारी हमारी सरकार के निरंतर प्रयासों के कारण ही संभव हो पाया कि आखिरकार भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने बल बल में ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा के निर्माण को तकनीकी रूप से स्वीकार कर लिया है। यह हवाई अड्डा उपकरण और रात्रि लैंडिंग सुविधाओं के साथ एयरबस 320 जैसे बड़े विमानों को उतारने में सक्षम होगा। इसके इसके निर्माण हेतु भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के साथ एमओयू हस्ताक्षरित करने के पश्चात भूमि हस्तांतरण प्रक्रिया, हस्तांतरण की प्रक्रिया, भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया शीघ्र ही आरंभ कर दी जाएगी। अध्यक्ष महोदय, वैकल्पिक यातायात सुविधाओं के सृजन के लिए 2022-23 में 2000 करोड़ रुपए के रुपए राज्य कोष से व्यय किए जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, मैंने 2020-21 के बजट अभिभाषण में स्वर्ण जयंती आश्रय योजना के आरंभ करते हुए अनुसूचित जाति वर्ग के सभी पात्र लंबित आवेदकों को आवासीय सहायता देने की घोषणा की थी। हमारी सरकार की इस योजना की इसी, इसी हमारी सरकार, सरकार की इसी प्रतिबद्धता को दोहराते हुए मुझे सदन को यह सूचित करते हुए अत्यंत हर्ष, हर्ष हो रहा है कि गत दो वर्षों में सभी श्रेणियों सहित बाईस हजार लाभार्थियों को विभिन्न आवासीय योजनाओं के अंतर्गत 300 करोड़ रुपए के बजटीय परिव्ययों से सहायता प्रदान की जा चुकी है। इनमें से, इनमें जनजातीय क्षेत्रों में तथा इनसे बाहर रह रहे जनजातीय वर्ग के लाभार्थी भी सम्मिलित हैं। मैं पूर्व की घोषणा के अनुसरण में 2022-23 में कुल बारह हजार सात सौ उनहत्तर लाभार्थियों को आवासीय सुविधाएँ प्रदान की जाएँगी। योजना, योजनावार लक्ष्य निम्न प्रकार से रहेगा। अध्यक्ष महोदय, इस वक्त इस बार जो है हम हिमाचल प्रदेश में 2022-23 में बारह हजार सात सौ उनहत्तर लाभार्थियों को आवासीय सुविधा देने का हमारा एक जो लक्ष्य है उस लक्ष्य को हासिल करेंगे। जो उसमें योजना बार जो हमारा जो लक्ष्य है वो निम्न प्रकार से है। मुख्यमंत्री आवास योजना के अंतर्गत एक हजार पाँच सौ तैंतीस आवास, प्रधानमंत्री आवास योजना के योजना ग्रामीण के अंतर्गत एक हजार दो सौ बासठ आवास, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के अंतर्गत दो हजार तीन सौ छियालीस आवास, स्वर्ण जयंती आश्रय योजना के अंतर्गत सात हजार छह सौ अट्ठाईस आवास। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ जरूर कहना चाहूँगा, ख्वाब देखे हैं हौसले भी जिंदा हैं, ख्वाब देखे हैं हौसले भी जिंदा हैं, हम वो हैं जिनसे मुश्किलें भी शर्मिंदा हैं। अध्यक्ष महोदय, हमारी सरकार ने हमेशा ही फंक्शनल पदों को भरने की प्राथमिकता दी है। आगामी वर्ष में भी इस दिशा में आवश्यक कदम उठाए जाएँगे। स्वास्थ्य विभाग में विभिन्न श्रेणियाँ जिनमें विशेष डॉक्टरों, डॉक्टर, विशेष डॉक्टरों, डॉक्टर, नर्स, नर्सें, रेडियोग्राफर, ओटी सहायक, lab technician, dental hygienist, pharmacist, MRI technician, ECG technician तथा अन्य टेक्नीशियन के पद आदि शामिल हैं। 780 आशा वर्क, आशा कार्यकर्ताओं के नए पद भरे जाएँगे। साथ ही चार सौ सैंतीस पद आशा फैसिलिटेटर, आठ सौ आठ सौ सत्तर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के पद भरे जाएँगे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत विभिन्न श्रेणियों में दो पद भरे जाएँगे। हमीरपुर, नाहन, चंबा तथा नेरचौक में स्थित नए आयुर्विज्ञान महाविद्यालय में समुचित फैकल्टी तथा अन्य श्रेणियों के पद भरे जाएँगे। अध्यक्ष महोदय, इसके अतिरिक्त विभिन्न विभागों में खाली फंक्शनल पदों को भी सरकार भरेगी। जल शक्ति विभाग में पैराफिटर, पंप ऑपरेटर तथा मल्टीटास्क पार्ट पार्ट टाइम वर्कर शामिल शामिल हैं, को भरे भरे जाएँगे। जिनमें शिक्षा विभाग में विभिन्न शिक्षकों की भर्ती, पुलिस आरक्षी आरक्षी भर्ती, बिजली बोर्ड के तकनीकी पद जैसे लाइनमैन, जूनियर टीममेट आदि, एचआरटीसी में ड्राइवर तथा कंडक्टर इत्यादि की आवश्यक भर्तियाँ, राजस्व विभाग में कर, के कर्मी, पशुपालन विभाग के डॉक्टर व कर्मी, शहरी निकायों के लिए स्टाफ, पंचायत सचिव, पंचायतों के लिए तकनीकी सहायक और ग्राम रोजगार सहायक, विभिन्न विभागों में लिपिक, जेओआईटी, तकनीकी शिक्षा विभाग में विभिन्न श्रेणियों के अध्यापक एवं इंस्ट्रक्टर, रेशम विभाग के लिए इंस्पेक्टर तथा विभिन्न विभागों में चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी आदि शामिल है। आगामी वर्ष में शिक्षा एवं लोक निर्माण विभाग में अंशकालीन मल्टीटास्क वर्कर की भर्ती प्रक्रिया को पूर्ण किया जाएगा। गृह रक्षकों की नई भर्ती की नई भर्ती कई वर्षों से नहीं हो रही है। आगामी वर्ष में गृह रक्षकों की आवश्यक भर्ती करने का भी सरकार ने निर्णय लिया है। 2022 में प्रदेश सरकार तीस हजार रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाएगी। अध्यक्ष महोदय, कर्मचारियों का कल्याण हमेशा ही मेरी सरकार की प्राथमिकता रही है। मेरी सरकारी आवासों के रखरखाव में सर, मैं सरकारी आवासों के रखरखाव एवं मुरम्मत के लिए 2022-23 में सैंतीस करोड़ रुपए और सरकारी आवासों के निर्माण के लिए 35 करोड़ रुपए का प्रावधान का प्रस्ताव करता हूँ। अटल पेंशन योजना असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए भारत सरकार की पेंशन योजना है। इसके तहत पाँच हजार रुपए से अधिक पाँच पाँच हजार रुपए तक की नागरिक पेंशन साठ वर्ष के बाद नागरिकों को अंशदान के हिसाब से मिलती रहेगी। इस समय प्रदेश में अटल पेंशन योजना के अंतर्गत एक लाख से अधिक लोग जुड़े हुए हैं।
योजना के तहत श्रमिक, गृहिणी, व्यापारी वर्ग, किसान, बागबान और स्वरोजगारी युवाओं के लिए प्रदेश सरकार 2021-22 में 15 करोड़ रुपए का सरकारी अंशदान उनकी पेंशन निधि के लिए प्रदान करेगी। सरकार इस समय योजना के तहत दो हजार दो, दो, दो हजार रुपए प्रति वर्ष तक का अंशदान प्रदान करती है। हमारी सरकार सुनिश्चित करेगी विभिन्न विभागों से जुड़े सभी पैरा वर्कर्स का पैरा वर्कर्स को इसी योजना के आगामी वर्ष में जोड़ा जाएगा। उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए मैं प्रदेश सरकार के अंशदान की मौजूदा सीमा को दो हजार रुपये से बढ़ाकर के तीन हजार रुपये प्रति वर्ष करने की सहर्ष घोषणा करता हूं। साथ ही वर्तमान में साथ ही वर्तमान और, और नए लाभार्थियों को अटल पेंशन योजना के तहत देय सरकारी अंशदान की समय सीमा को इकतीस तीन दो हजार तेईस तक बढ़ाने की भी सहर्ष घोषणा करता हूं। इसके इससे एक लाख पचास हजार से अधिक लोगों को लाभ मिलेगा। परिणाम स्वरूप हमारा प्रदेश यूनिवर्सल सामाजिक सुरक्षा के लक्ष्य को प्राप्त कर सकेगा। अध्यक्ष महोदय, आउटसोर्स कर्मियों से संबंधित शिकायतों को मेरी सरकार ने गंभीरता से लिया है। मेरी बजट घोषणा के अनुरूप दिसंबर माह में सरकार ने एक मॉडल टेंडर सभी विभागों से साझा किया है। इस मॉडल टेंडर के अनुसार हर कर्मी को एक पे स्लिप देना अनिवार्य कर दी गई है। इस पे स्लिप से इस पे स्लिप में सर्विस प्रोवाइडर कर्मी को लिखित रूप से समस्त कटौतियों जैसे ईपीएफ इत्यादि एवं कर्मी को प्राप्त होने वाली नेट वेजेस को दिखाना होगा। श्रम विभाग इन दिशा निर्देशों की अनुपालना अनुपालना सुनिश्चित करेगा। मेरे हर बजट में न्यूनतम दिहाड़ी में प्रभावी बढ़ोतरी हुई है, जिसका सीधा लाभ आउटसोर्स कर्मियों को मिला है। अध्यक्ष महोदय, प्रदेश की विकास यात्रा में कर्मचारियों के साथ साथ विभिन्न विभागों में कार्यरत पैरा वर्कर्स अतुलनीय का अतुलनीय योगदान है। कोरोना काल में उन्होंने सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर के सेवाएँ दी हैं। हमारी सरकार इनके कल्याण के प्रति पूर्णतः प्रतिबद्ध है एवं विगत चार बजटों में इनके मानदेय में यथासंभव वृद्धि की है। आगामी वर्ष के लिए मेरा प्रस्ताव निम्नलिखित है। अध्यक्ष महोदय, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को, या मैं कहना चाहूंगा, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को सतारह सौ रुपए की बढ़ोतरी के साथ मैं नौ हजार रुपए प्रति माह मानदेय देने की घोषणा करता हूं। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने कार्यकाल में चार हजार पांच सौ पचास रुपए प्रति माह की वृद्धि की गई है।
मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को मासिक नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ अब छह हजार एक सौ रुपये मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को शामिल सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में तीन हजार एक सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। आंगनबाड़ी सहायिका को प्रति माह नौ सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ अब चार हजार सात सौ रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में दो हजार छह सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। अध्यक्ष महोदय, आशा वर्कर्स जिनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा आंगनबाड़ी वर्कर का, आशा वर्कर का कोविड के इस दौर में, आ, आशा वर्कर को एक हजार आठ सौ पच्चीस रुपए की बढ़ोतरी के साथ चार हजार सात सौ रुपये प्रति माह मानदेय मिलेगा। इस बढ़ोतरी में सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्य में तीन हजार सात सौ रुपये की वृद्धि प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। इसके अतिरिक्त आशा वर्कर को भारत सरकार का अंशदान तथा इंसेंटिव दिए जाने का भी प्रावधान है। सिलाई अध्यापिकाओं को नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ सात हजार नौ सौ पचास रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में एक हजार छह सौ पचास रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई। मिड डे मील वर्कर्स को नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन हजार पांच सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में दो हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। वाटर कैरियर शिक्षा विभाग को नौ सौ रुपये प्रति को नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन हजार नौ सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करने के साथ साथ सरकार द्वारा वर्तमान कार्यकाल में दो हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई। जल रक्षक को नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ चार हजार पांच सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे और इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में दो हजार आठ सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। हाल ही में नियुक्त किए नियुक्त हुए जल शक्ति विभाग में मल्टीपर्पज वर्कर को नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन हजार नौ सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। पैराफिटर तथा पंप ऑपरेटर को नौ सौ रुपये बढ़ोतरी के साथ पाँच हजार पाँच सौ पचास रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में दो हजार पाँच सौ रुपये की प्रति माह बढ़ोतरी की गई है। दिहाड़ीदारों को पचास रुपये बढ़ोतरी के साथ तीन सौ पचास रुपये प्रतिदिन दिहाड़ी मिलेगी। इस इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में न्यूनतम चार सौ चालीस रुपये प्रतिदिन अर्थात चार हजार दो सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी एक दिहाड़ीदार को जो है दी गई है। अध्यक्ष महोदय, इसके साथ हमारी सरकार के कार्यकाल में आउटसोर्स कर्मियों की दिहाड़ी में न्यूनतम चार हजार दो सौ रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी हो जाएगी। प्रत्येक आउटसोर्स कर्मी को अब न्यूनतम दस हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। जो आउटसोर्स कर्मी हैं हमारे, उनको साढ़े दस हजार रुपये प्रति माह के मिलेंगे। अध्यक्ष महोदय, पंचायत चौकीदार को नौ सौ रुपये नौ सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ छह हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में दो हजार तीन सौ पचास रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई। पंचायत चौकीदार की सेवाओं को संबंधित से संबंधित एक स्पष्ट नीति भी आने वाले समय में हम बनाएँगे, क्योंकि उनकी मांग बहुत लंबे समय से है, तो उनकी समस्या का समाधान भी करने की दिशा में कदम उठाएँगे। अध्यक्ष महोदय, राजस्व चौकीदार को नौ सौ रुपये प्रति नौ सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ पांच हजार रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में दो हजार रुपये प्रति माह की बढ़ोतरी की गई है। राजस्व लंबरदार, कल भी मिले मेरे को लंबरदार, तो लंबरदार को नौ सौ रुपये की बढ़ोतरी के साथ तीन हजार दो सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। इस बढ़ोतरी के साथ लंबरदार को सम्मिलित करके हमारी सरकार द्वारा अपने वर्तमान कार्यकाल में एक हजार सात सौ रुपये की प्रति माह बढ़ोतरी की गई है। एसएमसी अध्यापकों के मानदेय, एसएमसी अध्यापकों के मानदेय में एक हजार रुपये प्रति माह बढ़ोतरी की जाएगी। एसएमसी शिक्षकों की सेवाएँ, सेवाओं को यथावत रखा जाएगा। ये महत्वपूर्ण है अध्यक्ष महोदय कि जहाँ हमारे जो एसएमसी के जो अध्यापक लगे हैं उनकी सेवाएँ जहाँ लगी हैं वहाँ उनको यथावत रखा जाएगा, उनको हट, नहीं हटाएँगे वहाँ से। और इन अध्यापकों की सेवाओं से संबंधित नीति बनाने के बारे में भी विचार किया जाएगा।
आईटी टीचर्स को एक हजार रुपये प्रति माह बढ़ोतरी की जाएगी। जो आईटी टीचर्स हैं तो उनके इसमें भी जो है बढ़ोतरी की जाएगी एक हजार रुपये की। एसपीओ को नौ सौ रुपये प्रति माह बढ़ोतरी की जाएगी। ये मैं कहना चाहता हूं कि खासतौर से चंबा जिला लाहौल में जो है हमारे एसपीओ जो लगे हैं, मुझे अभी कल उनका डेपुटेशन भी मिला था, तो उसमें उनको एक इंक्रीज हम थोड़ी और करके जो है वो नौ सौ रुपये और उसमें उनके इसमें बढ़ोतरी करेंगे। अध्यक्ष महोदय, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, हर एक का दर्द सीने में लेके चलते हैं, हर एक का दर्द सीने में लेके चलते हैं, सबके दामन को खुशियों से भरते हैं, यही चाहते हैं ना रहे कोई जरूरतमंद, दिन रात सबके सपनों को पूरा करते हैं। अध्यक्ष महोदय, मैं वर्ष 2022-23 के लिए इक्यावन हजार तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए का बजट प्रस्तुत कर रहा हूं। अध्यक्ष महोदय, मैं 2021-22 के संशोधित अनुमानों पर आता हूं। वर्ष 2021-22 के संशोधित अनुमानों के अनुसार कुल राजस्व प्राप्तियां सैंतीस हजार तीन सौ बारह करोड़ रुपए हैं। 2021-22 के संशोधित अनुमानों के अनुसार कुल राजस्व व्यय सैंतीस हजार चौंतीस करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। 2021-22 के संशोधित अनुमानों के अनुसार दो सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का राजस्व सरप्लस अनुमान है, अनुमानित है। वर्ष 2022-23 में राजस्व प्राप्तियां छत्तीस हजार तीन सौ पचहत्तर करोड़ रुपए, रुपए रहने का अनुमान है तथा राजस्व तथा कुल राजस्व व्यय चालीस हजार दो सौ अठहत्तर करोड़ रुपए अनुमानित है। इस प्रकार कुल राजस्व घाटा तीन हजार नौ सौ तीन करोड़ रुपए अनुमानित है। राजकीय रा, राजकोषीय घाटा नौ हजार छह सौ दो करोड़ रुपए अनुमानित है, जो कि प्रदेश के सकल घरेलू उत्पाद का चार दशमलव नौ आठ प्रतिशत है। अध्यक्ष महोदय, वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए प्रस्तुत बजट अनुमानों में नए कर का प्रस्ताव नहीं है। मुझे विश्वास है कि प्रभावी कर अनुपालन भारत सरकार के सहयोग तथा बेहतर बेहतर वित्तीय प्रबंधन से संसाधनों की व्यवस्था की जाएगी। 2022-23 के बजट अनुसार एक रुपए में से वेतन पर छब्बीस रुपए, पेंशन पर पंद्रह रुपए, ब्याज अदायगी पर दस रुपए, ऋण अदायगी पर ग्यारह रुपए, स्वायत्त संस्थानों के लिए ग्रांट पर नौ रुपए, जबकि शेष उनतीस रुपए पूंजीगत कार्यों कार्यों सहित अन्य गतिविधियों पर व्यय किए जाएँगे। अगले वर्ष के बजट का पूर्ण विवरण इस मान्य सदन में प्रस्तुत किए जा रहे विस्तृत बजट दस्तावेजों में उपलब्ध है। अध्यक्ष महोदय, कोरोना के बावजूद विकास की गति को बनाए रखने के लिए भारत सरकार ने सभी राज्यों को जीडीपी के तीन प्रतिशत से अधिक ऋण लेने की अनुमति प्रदान की है। इस कारण से प्रदेश के physical responsibility and budget management FRBM act में संशोधन करने की आवश्यकता है। इस बारे संशोधन विधेयक इसी सत्र में सदन में लाया जाएगा। इसके अलावा एफआरबीएम स्टेटमेंट भी बजट में, बजट के साथ प्रस्तुत प्रस्तुत किया जा रहा है। अध्यक्ष महोदय, यहाँ मैं कहना चाहूँगा, वक्त की हलचल से घबराते नहीं हम, वक्त की हलचल से घबराते नहीं हम, हमारे हौसले मुश्किलों में पलते हैं, हमारे हौसले मुश्किलों में पलते हैं, रुकते नहीं हम बाधाओं को देखकर, हम वो चिराग हैं जो आंधियों में भी जलते हैं। अध्यक्ष महोदय, बजट के मुख्य बिंदु संलग्नित अनुबंध में निहित हैं। अध्यक्ष महोदय, मैं पूरी विनम्रता से इस सदन का आभार व्यक्त करते हुए यह कहना चाहूँगा कि मैंने वर्तमान सरकार के कार्यकाल का पांचवां एवं अंतिम बजट प्रस्तुत किया है। मेरे लिए यह अत्यंत गर्व गौरव और प्रसन्नता का विषय है तथा मैंने इस दौरान बहुत कुछ नया सीखा है। हमारे लिए विगत दो वर्ष अप्रत्याशित रूप से चुनौतीपूर्ण रहे, क्योंकि इससे पूर्व किसी भी सरकार को महामारी और वैश्विक मंदी के का सामना एक साथ नहीं करना पड़ा। इस महामारी से जीवन के समस्त पहलू प्रभावित रहे। हम हमें एक एक साथ सभी मोर्चों पर संघर्ष करना पड़ा। इस कार्यकाल में वित्तीय बाधाओं का धैर्यपूर्वक सामना करते हुए हमने समाज के सभी वर्गों, विशेषकर उन वर्गों जिन्हें सरकार द्वारा सहायता की अधिक अपेक्षा होती है कि सेवा करने का प्रयास किया है। सामान्यतः पूर्व सरकारें समाज के जरूरतमंद वर्गों के बारे में चुनाव के नजदीक ही चिंता करना आरंभ करती हैं, किंतु हमारी सरकार ने पहले बजट से ही सर्वजन कल्याण के लिए आवश्यक तथा प्रभावी कदम उठाए। अध्यक्ष महोदय, मेरे द्वारा प्रस्तुत किया गया यह बजट इस सदन में पहले प्रस्तुत बजटों से कहीं अधिक संपूर्ण एवं समावेशी है। इस बजट में सा, सा, सामाजिक सुरक्षा पेंशन प्रणाली में अभूतपूर्व विस्तार किया गया है। मैं इस सदन के माननीय सदस्यों का ध्यान महिलाओं में उद्यमिता प्रोत्साहित करने के लिए की गई घोषणाओं की ओर आकर्षित करना चाहूँगा। इस बजट में सभी कर्मचारी वर्गों एवं पैरा वर्कर्स का भी विशेष ध्यान ध्यान रखा गया है। इस बजट में इस यह बजट महिला सशक्तिकरण तथा अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्गों के कल्याण पर केंद्रित है। अध्यक्ष महोदय, जन कल्याण के साथ जन कल्याण के साथ साथ यह बजट विकासोन्मुखी भी है। इस बजट में पूंजीगत व्यय के माध्यम से बड़ी अधोसंरचना परियोजनाओं के निर्माण पर बल दिया गया है। मैं बजट मैं यह बजट प्रत्येक हिमाचल वासी के लिए हिमाचल वासी के समृद्ध भविष्य के प्रति समर्पित करता हूँ। और यहाँ अध्यक्ष महोदय मैं ये कहना चाहूँगा, जो रुक गया उसे क्या मुश्किलों से, जो रुक गया उसे क्या मुश्किलों से, जो चलेगा उसी के पाँव में छाला होगा। औरों का दर्द होना चाहिए, औरों का दर्द होना चाहिए सीने में, जो जलेगा उसी दिए से उजाला होगा। अध्यक्ष महोदय, इसी के साथ मैं यह बजट माननीय सदन को प्रस्तुत करता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस बजट पर यहाँ पर सार्थक सार्थक चर्चा होगी। और मैं इतना मैं जरूर कहना चाहूँगा, जो हमारे कर्मचारी भाई अपनी ओपीएस को लेकर के आंदोलित हैं, उनकी भावनाएँ हम तक पहुँची हैं, मैं उन भावनाओं का सम्मान करता हूँ। और हमने एक कमेटी का गठन किया है मुख्य सचिव की अध्यक्षता में। जो भी सुझाव, इसका रास्ता क्या हो सकता है आगे बढ़कर के समाधान की दृष्टि से, उनके हमेशा वो उन सुझावों का जो है वो स्वागत होगा। और मैं इतना जरूर कहना चाहता हूँ कि, कि वो बातचीत के लिए जब भी चाहें, जिससे भी चाहें, वो आ सकते हैं और मिल करके प्रदेश के विकास में, क्योंकि कर्मचारियों का एक बहुत बड़ा योगदान है और उस योगदान को स्मरण करते हुए हम उनसे इतना ही निवेदन करना चाहते हैं कि आंदोलन का रास्ता छोड़ करके सहर्ष हम सबके साथ बैठ करके बातचीत का रास्ता अपना करके इस समस्या का, उनकी मांग का समाधान की दृष्टि से, सकारात्मक दृष्टि से जो किया जा सकता है उस दिशा में विचार करेंगे, यही मैं कहना चाहता हूं। अध्यक्ष महोदय, ये बजट प्रस्तुत किया है और मैं पूरा, मुझे तो मैं यही कहना चाहूंगा कि इस पर सार्थक चर्चा हो और उसके साथ हम आगे बढ़ें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।